Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. The immortal warrior chapter 361 to 370। अपने शस्त्रागार में आध्यात्मिक ज्ञान के साथ धनुष एक गेमर की तरह था, जिसके पास गेम खेलते समय एक धोखा देने वाला उपकरण था। अपने आध्यात्मिक ज्ञान की आड़ में वह कुछ सौ मीटर के दायरे में कुछ भी देख सकता था। इसलिए जब तक वह विला के आसपास के क्षेत्र में चक्कर लगाने के लिए कुछ समय बिताता था, वह संदिग्ध लोगों के निशान पा सकता था। हालांकि आजकल प्रदान किए जाने वाले दूरबीनों के महान प्रभाव के साथ यदि उनकी निगरानी करने वाले बहुत दूर थे तो कुछ मछलियां हो सकती हैं जो इससे बच सकती हैं। फिर भी हमें उन्हें खोजना चाहिए, धनुष ने पूरी गंभीरता के साथ कहा। जब हम संदिग्ध लोगों का पीछा करना शुरू करेंगे तो मैं पीछे की ओर लूंगा। विचारशील और सावधान रहना हमेशा अच्छा होता है, तांग वेई ने सिर हिलाया और कहा, तो हमें यह कैसे करना चाहिए? धनुष ने कहा, बस दिखावा करो कि हम कुछ ताज़ी हवा लेने के लिए बाहर जा रहे हैं। अगर हमें कोई संदिग्ध व्यक्ति मिलता है तो हमें उनकी पहचान पता करनी होगी। यदि वे शत्रु हैं तो सीधे उन्हें मार डालो, यदि वे नहीं हैं तो हम वापस जाएंगे और अपना रिट्रीट आयोजित करेंगे। ठीक है, टैन वेई ने कमर में पिस्तौल को छूते ही सिर हिलाया। इसके बाद दोनों खुलेआम विला के सामने के प्रवेश द्वार से बाहर निकल गए और सीधे विला परिसर के गेट की ओर चले गए। अपनी आध्यात्मिक भावना को मुक्त करते हुए धनुष ने तब आसपास की स्थिति का अवलोकन किया। धनुष को जिस बात की उम्मीद नहीं थी वह यह थी कि जिस क्षण वह विला से बाहर आया, उसकी आध्यात्मिक भावना ने पहले ही दुश्मन के निशान पकड़ लिए। यह उनके विला से कुछ सौ मीटर दूर दूसरे विला की छत के ऊपर से था। दूरबीन के साथ दो युवक चुपचाप अपने विला में किसी भी गतिविधि पर नजर रख रहे थे, लेकिन धनुष ने उतावलापन नहीं दिखाया। उसके और तांग वेई के विला परिसर के बाहर आने के बाद दोनों ने समय समय पर टहलने, सिगरेट पीने और धुएं के छींटे निकालने का नाटक किया। अगर मेरी याददाश्त सही है तो हमारे सामने सड़क के बाईं ओर खड़ी एसयूवी को कई घंटों तक वहां रहना चाहिए था, है ना? जब हम चांगबू टाउन से वापस आए तो मैंने देखा कि यह पहले से ही वहां खड़ी थी। रात की पीली पीली मंद रोशनी धनुष की तेज दृष्टि को रोक नहीं सकी। वापस जब वह चांगबू टाउन से लौटा, हालांकि उसने उस एसयूवी को देखा, उसने बस उस पर नजर डाली और कार में किसी को नहीं पाया। लेकिन इस समय अंदर दो आदमी थे। उनमें से एक पिछली सीट पर था और चुपचाप कार की खिड़की से धूम्रपान कर रहा था। टैंग वेई की दृष्टि धनुष की तरह तेज नहीं थी। उनके और कार के बीच करीब तीन से चार सौ मीटर की दूरी होने के कारण उन्हें कार में कोई नजर नहीं आया। तांग वेई ने फिर अपना सिर हिलाया और कहा, ठीक है, सड़क के किनारे खड़ी एक कार मेरे लिए सामान्य है, लेकिन मैंने उस कार को पहले नहीं देखा था। मुझे पता है कि सड़क के किनारे कार पार्क करना सामान्य बात है, लेकिन क्या होगा अगर कोई अंदर है?
धनुष ने कहा। हाव भाव में थोड़ा सा बदलाव देखकर टैंग वेई ने फिर कहा, इस तरह के एक महत्वपूर्ण समय में मुझे डर है कि समस्या उतनी सरल नहीं है, जितनी कि कुछ लोगों को कई घंटों तक कारों के अंदर डेरा डालने पर दिखती है। चलो देखते हैं, धनुष ने कार की ओर बढ़ते हुए कहा। इस समय एसयूवी की चालक सीट पर बैठा एक युवक विला परिसर के गेट की ओर देख रहा था। जिस समय धनुष और तांग वेई विला परिसर से बाहर निकले, उस समय युवकों ने दोनों को पहले ही देख लिया था। यह संयोग ही था कि दोनों वास्तव में टहलने निकले थे। जब उसने महसूस किया कि दोनों अपनी स्थिति की ओर चल रहे हैं तो उसने तुरंत अपना सिर घुमाया और पीछे की सीट पर बैठे व्यक्ति से बोला, बुद्धि के अनुसार बड़े भाई हूँ, विला परिसर से बाहर आने वाले इन दो लोगों में से एक, वे टैंग परिवार के एक जूनियर हैं, टैंग वेई। वे मौत की तलाश कर रहे हैं। उस आदमी ने एक पिस्तौल निकाली क्योंकि उसकी आँखों में एक ठंडी रोशनी चमक उठी। युवक चौंक गया, बड़े भाई हूँ, हमारा काम रेड मेपल विला कॉम्प्लेक्स में उन तांग परिवार के लोगों की निगरानी करना है। अगर हम उन्हें अभी मार देते तो क्या युवा मास्टर हमें सजा नहीं देते? चिंता मत करो, उस आदमी ने उपहास किया। अगर हम टैंग परिवार के किसी प्रत्यक्ष सदस्य को मार सकते हैं तो न केवल युवा मास्टर हमें दंडित नहीं करेंगे, बल्कि वे शायद हमें इनाम भी देंगे। आपको पता नहीं था, लेकिन चांगबू टाउन से हमें पहले खबर मिली थी। हमने कई लोगों को खोया है और इसके कारण युवा मास्टर बेहद गुस्से में हैं। अगर हम तांग वेई को मार देते हैं तो इससे युवा मास्टर निश्चित रूप से संतुष्ट होंगे। अच्छा, युवक ने कमर से पिस्टल भी निकाल ली। दोनों पक्षों के बीच की दूरी नजदीक आ रही थी। पहले से ही अपनी आध्यात्मिक समझ के साथ धनुष ने कार के अंदर दो लोगों को पहले ही कवर कर लिया था। वह साफ देख सकता था कि दोनों ने अपने चेहरे पर हत्या के इरादे से पिस्तौल तान रखी थी। इसी क्षण उसने इन दोनों व्यक्तियों की पहचान निर्धारित कर ली थी। वे याओ या सूर्य परिवारों से थे। इसी प्रकार वे शत्रु थे। बड़े भाई वेई, सावधान रहना। उनके पास बंदूकें होनी चाहिए। धनुष फुसफुसाया। निश्चित होना। वे हमें आसानी से गोली नहीं मारेंगे क्योंकि वे वर्तमान में हमारी निगरानी कर रहे हैं, तांग वेई ने कहा। धनुष ने अंदर ही अंदर आह भरी। उनके कार्यों से ऐसा कैसे हो सकता है कि वे गोली नहीं चलाते? वे शायद चाहते थे कि वे अभी उन्हें गोली मार सकें। नहीं, मुझे अपनी बंदूक दे दो। तांग वेई के सामने रुकते ही धनुष की गति रुक गई और बोला। तांग वेई ने अपनी पिस्तौल निकाली और धनुष को सौंपने से पहले एक पल के लिए हिचकिचाया। पिस्टल लेने के बाद धनुष ने तुरंत उसे अपनी जेब में रखा और फिर साइड में चला गया। फिर वह धीरे धीरे दूसरी ओर चला गया। जैसे जैसे दूरी करीब आ रही थी और उनसे लगभग तीस मीटर की दूरी पर ही था, धनुष अचानक रुक गया और बिजली की तेजी से आगे बढ़ा। जैसे ही उसने पिस्तौल निकाली, उसने बंदूक का सेफ्टी लॉक खोल दिया और थूथन को एसयूवी में दो लोगों की ओर निशाना बनाया। टकराना, टकराना। गोली चलने की आवाज सुनाई दी। गोलियाँ विंडस्क्रीन पर लगीं, ड्राइवर की सीट पर युवक के सिर में लगी और दूसरी पीछे की सीट पर बैठे व्यक्ति के दिल में लगी। धनुष ने कभी भी आग्नेयास्त्रों का प्रशिक्षण नहीं लिया था, फिर भी उनकी निशानेबाजी बेहद सटीक थी। उनकी नज़र में बंदूक चलाना छुपा हथियार इस्तेमाल करने जैसा था, वह इसे आसानी से कर सकता था। टैंग वेई का रंग बदल गया। उसने देखा कि चालक की सीट पर बैठे व्यक्ति को टक्कर लगी है।
वह तेजी से धनुष की ओर बढ़ा और तेजी से बोला, भाई, तुमने इतनी उत्सुकता से तीर क्यों चलाया? उसके कंधे को थपथपाते हुए धनुष की हरकत ने उसके दिल को छू लिया। उसने फिर मुस्कुराते हुए कहा, चलो वापस चलते हैं। उलझन में तांग वेई ने एसयूवी की ओर इशारा किया और कहा, फिर उनका कुछ लोग उनके शव लेने आएंगे। हमें अब विला परिसर के चारों ओर चक्कर लगाना चाहिए। अगर हमें कोई और दुश्मन नहीं मिला तो हम विला परिसर के अंदर उन दो दुश्मनों को साफ कर देंगे और फिर तुरंत खाली कर देंगे। धनुष ने फीकी मुस्कान बिखेरी और जवाब दिया, विला परिसर के अंदर दो दुश्मन हैं? टैंग वेई अवाक रह गए। जब धनुष को और अधिक अजीब होते हुए देख रहे थे तो उनकी अभिव्यक्ति। वह पूरे समय धनुष के साथ रहे और पूरे रास्ते चुपचाप देखते रहे। फिर भी उसे कोई शत्रु कैसे नहीं मिला। जब वे दस मिनट बाद विला परिसर में लौटे तो धनुष एक एकांत कोने में रुक गया और बोला, मेरे लिए यहां रुको, मैं जल्दी वापस आऊंगा। टैंग वेई ने धनुष का पीछा करने के लिए अपना मुंह खोला, लेकिन उन्हें स्थिति का पता नहीं था और उन्हें डर था कि वह धनुष को फंसा देंगे। आखिरकार वह केवल चुपचाप सिर हिला सका। थोड़ी देर बाद धनुष टैंग वेई के पास लौटा और मुस्कुराते हुए कहा, मैंने उन दो लोगों का ध्यान रखा है। चलो चलते हैं और सभी को तुरंत खाली करने के लिए कहते हैं। तांग वेई ने चुपचाप सिर हिलाया। इतना अंतराल। जब से धनुष उनके साथ ग्वांगयांग आया, धनुष द्वारा संभाले गए प्रत्येक मुद्दे से उन्होंने महसूस किया कि उन दोनों के बीच एक बड़ा अंतर था। इसके तुरंत बाद एक दर्जन से अधिक वाहन तेजी से हवा की तरह रेड मेपल विला कॉम्प्लेक्स से निकल गए। विला परिसर के बाहर जूजी और अन्य लोगों के साथ मिलने के बाद वे फिर होंगपो जिले की दिशा की ओर चल पड़े। हालांकि धनुष सवार कार एक दर्जन किलोमीटर चलने के बाद सड़क किनारे रुक गई। फिर उन्होंने अपनी आध्यात्मिक चेतना को मुक्त किया और चुपचाप निम्नलिखित वाहनों का अवलोकन किया। कई मिनटों तक रुकने के बाद जब कोई वाहन उनका पीछा नहीं कर रहा था, तभी उसने तेजी दिखाई और दूसरों के साथ पकड़ बना ली। बीस मिनट बाद होंगपो जिले से कुछ दूरी पर एक जगह पर सड़क किनारे गाड़ियां खड़ी थीं। ड्राइविंग करने वालों को छोड़कर हर कोई दिशा बदलने के लिए एक के बाद एक उतर गया, बस या टैक्सी लेकर, और फिर होंगपो जिले में कारखाने की ओर दौड़ पड़े। आजकल सड़क पर हर जगह इलेक्ट्रॉनिक आंखें मौजूद थीं। याओ और सन परिवारों की क्षमताओं के साथ परिवहन विभाग से उनकी कारों के ठिकाने का पता लगाना बहुत आसान था। इसलिए उनके लिए यह जरूरी था कि वे कारों को आधे रास्ते में ही छोड़ दें और फिर परिवहन के अन्य साधनों को अपनाएं। दो पूर्वाह्न किराए की फैक्ट्री में मजदूरों के रहने वाले क्वार्टरों के अंदर दर्जन भर कमरों में बत्तियां जल चुकी थीं। कुछ घंटे पहले गो सेन ने व्यक्तिगत रूप से कुछ लोगों को बड़ी मात्रा में बिस्तर, बर्तन, धूपदान और दैनिक उपयोग के अन्य सामान खरीदने के लिए प्रेरित किया था। तदनुसार वे धनुष और अन्य लोगों के साथ मिलकर जगह की सफाई करने लगे। यंग मास्टर शिव, हमारा काम हो गया। ली जियाओजी ने कई मजबूत आदमियों के साथ धनुष को सूचना दी जो धुएं से भरे सम्मेलन कक्ष के अंदर था। जवाब में सिर हिलाते हुए धनुष ने कुर्सियों की ओर इशारा करते हुए उन्हें बैठने का इशारा किया। उसने फिर धीरे से पूछा, आपने कारों के साथ कैसा व्यवहार किया?
हमने उन्हें गुआन सिटी के ट्रैफिक पुलिस दस्ते के पास छोड़ दिया, ली जियाओजी ने कहा। के कोने पर एक मुस्कान दिखाई दी और उसने सिर हिलाया और कहा, शाबाश। इस बार हम हड़ताल शुरू करने की पहल करेंगे। आप सभी आज अच्छा आराम करें और कल दोपहर में ज्यादा से ज्यादा मैं ऑपरेशन की योजना बनाऊंगा। समझा? सम्मेलन कक्ष के अंदर जू जी, तांग वेई और ली जियाओजी ने एक साथ सिर हिलाया। आंटी जू, मुझे डर है कि तुम्हें कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। मुझे गुआंगयांग में याओ और सन परिवारों से संबंधित व्यवसायों के बारे में विवरण जानने की आवश्यकता है। इसमें उनकी कंपनी का पता और उनके कर्मचारियों की सूची शामिल होगी। मैं चाहता हूं कि यह कल दोपहर दो बजे से पहले हो जाए। धनुष ने कहा। जूजी ने सिर हिलाया, मैं इस संबंध में अच्छा हूं। इसे मेरे ऊपर छोड़ दो। धनुष ने सिर हिलाया और फिर टैंग वेई की ओर देखा, आप इस जगह के प्रभारी होंगे। फैक्ट्री में आने वाले किसी भी संदिग्ध व्यक्ति को तुरंत पकड़े। अगर वे विरोध करते हैं तो उन्हें गोली मारने में संकोच न करें। उसकी नकल करें, तांग वेई ने सिर हिलाया। फिर धनुष ने ली जियाओजी को देखा, तुम कल मेरे साथ फुकाम चलोगे। मुझे व्यक्तिगत रूप से बाई परिवार के प्रमुख के पास जाना चाहिए। ठीक है, ली जियाओजी ने तुरंत कहा। धनुष की व्यवस्था के बाद तीनों सम्मेलन कक्ष से चले गए। सम्मेलन कक्ष के बाहर गलियारे में ही लोंग दीवार पर झुककर धूम्रपान कर रहा था। उसे अब पूरी तरह से एहसास हो गया था कि धनुष ने उससे पहले जो कहा था वह सच था। अगर धनुष चाहे तो उसे मारना चींटी को चिकोटी काटने जैसा आसान था। उन्होंने गुप्त रूप से निरीक्षण किया था। वे चालीस पचास बलवान पुरुष पेशेवर थे। इसके अलावा वह बता सकता है कि वे एक बार सैनिक थे। हालांकि चिंता अभी भी उसके दिल के अंदर थी। धनुष और इन लोगों की हरकतों से वह बता सकता था कि धनुष एक बड़ी चाल चलने वाला है और किसी और के साथ युद्ध शुरू करने जैसा है। हालांकि वह अनुमान नहीं लगा सका कि दूसरा पक्ष कौन था। हालांकि वे निश्चित रूप से बहुत शक्तिशाली थे क्योंकि वे तांग परिवार को एक गंभीर स्थिति में ले जा सकते थे। इसके अतिरिक्त अब तक वह इस बात से अनजान थे कि धनुष ने उन्हें किस लिए चुना है। उनकी भूमिका क्या होगी? हाय लोंग, धनुष चाहता है कि तुम अंदर आओ। जैसे ही जूजी कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर आई, उनकी नजर हे लोंग पर पड़ी। हे लोंग अंदर ही अंदर चौंका। उसने जल्दी से सिर हिलाया और सम्मेलन कक्ष की ओर चल पड़ा। जैसे ही उसने कमरे में प्रवेश किया और धनुष को एक कुर्सी पर बैठे और धूम्रपान करते देखा, तब उसने सावधानी से पूछा, यंग मास्टर टैंग, आपकी क्या आज्ञा है? बैठना, धनुष ने बगल में रखी कुर्सी की ओर इशारा करते हुए कहा। ठीक है। सीधे और कसे हुए शरीर के साथ हे लोंग ने एक सीट ली और फिर पूछा, यंग मास्टर टैंग, मैंने पहले ही अपने आप को हल कर लिया है। आपसे जुड़ने के बाद यदि आप मुझे पूर्व की ओर आदेश देते हैं तो मैं कभी दक्षिण की ओर नहीं मुड़ूंगा। इसी तरह जब आप मुझे आसमान में जाने के लिए कहेंगे तो मैं कभी जमीन पर गिरने की हिम्मत नहीं करूंगा। आपकी जो भी आज्ञा हो, कृपया मुझे आज्ञा दें। जब तक हे लोंग यह कर सकता है, मैं इसे पूरी तरह से करूंगा, भले ही मुझे अपनी जान गंवानी पड़े। मुझे आपको एक साधारण काम करने की जरूरत है, धनुष ने कहा। यह होंगपो जिला आपका मैदान है और आप यहाँ कई सालों से हैं।
मेरा मानना है कि आपका खुफिया नेटवर्क अच्छा होना चाहिए, हाँ? हे लोंग ने आत्मविश्वास से उत्तर दिया, हाँ। हालाँकि मेरे पास बीस से कुछ अधिक विश्वसनीय पुरुष हैं, फिर भी मेरे पीछे कई छोटे भाई हैं। साथ ही अभी भी कई छोटी ताकतें हैं जिनके मेरे साथ बहुत जटिल संबंध हैं। मैं आपके लिए कुछ समाचार आसानी से पूछ सकता हूँ। फिर आपका काम कारखाने के आसपास के 10 किलोमीटर के दायरे में प्रत्येक गली में कुछ लोगों को नियुक्त करना है। कोई भी स्थिति उत्पन्न होने पर मुझे तुरंत रिपोर्ट करें। धनुष ने सिर हिलाया और कहा, सच कहूँ तो हालाँकि मैं टैन परिवार का एक जूनियर हूँ, लेकिन यह मेरा दूसरी बार है जब मैं अपने विरोधी का सामना कर रहा हूँ। दुश्मन की ताकत बहुत बड़ी है और हमारे बराबर है। इसलिए हमारा टैन परिवार यहाँ गुआंगया में दूसरी पार्टी के साथ मुकाबला करने वाला है, बिल्कुल इसी गुआन शहर में। हमारा मुख्य आधार बाद में होंगपो जिले में होगा। हे लोंग की आंखों में एक रोशनी चमक उठी जब उसने पूछा, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि हमारा दुश्मन कौन है, बॉस? यह बीजिंग से याओ परिवार और गुआंगयांग से सूर्य परिवार है, धनुष ने उदासीनता से कहा। हिस। हे लोंग ठंडी सांस लेने से खुद को रोक नहीं सका। उन्होंने बीजिंग के याओ परिवार के बारे में कभी नहीं सुना था, लेकिन वे गुआंगयांग के सन परिवार के बारे में बिल्कुल स्पष्ट थे। उत्तरार्ध विशाल शक्ति और प्रभाव वाला परिवार था जो निश्चित रूप से गुआंगयांग के प्रमुख परिवारों में शीर्ष पांच परिवारों में स्थान पर था। वह हैरान मत हो, धनुष ने कहा, हालांकि हमारा तांग परिवार इन दो परिवारों के खिलाफ संघर्ष कर रहा है, यह सिर्फ गुआंगयांग और फुकांग प्रांतों तक ही सीमित है। बहरहाल यह केवल एक छोटे पैमाने का खेल है, परिणाम हमारे परिवार को बहुत अधिक प्रभावित नहीं करेगा। और आप, चूंकि मैं ही हूं जिसने आपको चुना है, मैं आपकी सुरक्षा की गारंटी लूंगा। और परिणाम की परवाह किए बिना, जब मैं इस प्रांत को छोड़ दूंगा तो मैं तुम्हें बहुत सारे लाभ दूंगा। हे लोंग के दिल की चिंताएं बहुत कम हो गई थीं। उसने अपनी छाती को सीधा किया और कहा, यंग मास्टर टैंग, इसके बाद हे लोंग आपका अंडरलिंग बन जाता है, मैं मरने के बाद भी आपके नीचे एक भूत बन जाऊंगा। कृपया मुझे आज्ञा दें। यदि आप आश्वस्त हैं तो मुझे एक शानदार प्रदर्शन दिखाएं, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा, गुआंगयांग में आपका प्रभाव अब इस होंगपो जिले जैसी एक छोटी सी जगह तक सीमित नहीं रहेगा। क्या तुम मेरा मतलब समझते हो? हे लोंग की आंखों में चमक आ गई जब उसने जोर से सिर हिलाया और जवाब दिया, मैं समझता हूं। धनुष ने अपना हाथ हिलाया और कहा, फिर जाओ। आपके वापस जाने के बाद मेरे आदेश पर एक बार में शुरू करें। मुझे हमारे मुख्य आधार की सुरक्षा सुनिश्चित करनी चाहिए और आपके लोग इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। समझा? खड़े होकर ही लॉन्ग फिर जाने के लिए तैयार हुआ, लेकिन उसकी गति अचानक रुक गई क्योंकि वह पूछने से पहले एक पल के लिए झिझक रहा था। यंग मास्टर टैंग, क्या आप बुरा मानेंगे अगर मैं आपसे उस जिंगैंग इंटरनेट कैफे के मालिक गो सेन के बारे में पूछूं? वह सच कहूं तो वह फुकान प्रांत के हुआंग परिवार का आदमी है। इतना ही नहीं, वह हुआंग परिवार द्वारा प्रशिक्षित एक खुफिया कर्मचारी भी है।
मेरा हुआंग परिवार के साथ एक विशेष संबंध है, इसलिए मैंने उनसे सहायता मांगी। अगर तुम अपनी काबिलियत साबित करना चाहते हो तो गो सेन से बेहतर करो, धनुष ने धीरे से कहा। तुरंत हे लोंग ने उस पर दबाव महसूस किया। धनुष का मतलब कुछ ऐसा था जिससे वह अच्छी तरह वाकिफ था। उनको जिले की निगरानी के लिए जिम्मेदार उसके लोगों के अलावा हुआंग परिवार के खुफिया लोग भी थे। वह जानता था कि फुकांग प्रांत में हुआंग परिवार किस तरह का अस्तित्व रखता है। यह वहां शीर्ष स्थान पर एक बड़ा परिवार था। धनुष द्वारा बताए गए विवरण ने उसे दबाव दिया, फिर भी साथ ही वह कुछ उत्साहित भी था। आखिरकार हुआंग परिवार की सहायता से टैंग परिवार के जीतने की संभावना कई गुना बढ़ जाएगी। यंग मास्टर टैंग, मैं आपको निराश नहीं करूंगा। ही लोंग के जाने के साथ ही धनुष सम्मेलन कक्ष से बाहर चले गए। उसके बाद उन्होंने ली जियाओजी का सामना किया जो बाहर इंतजार कर रहे थे और कहा, हमारे कुछ आदमियों को उन्हें करीब से देखने के लिए भेजें। मैं नहीं चाहता कि उनकी वजह से कोई पेचीदा मामला पैदा हो। मैं उसे करीब से देखने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ स्काउट भेजूंगा, ली जियाओजी ने सिर हिलाते हुए कहा। रात बीत गई और कुछ नहीं हुआ। प्रातःकाल धनुष और ली जियोजी ने फुकांग प्रांत की ओर जाने के लिए कारखाने को छोड़ दिया। वहां रास्ते में उन्होंने गो सेन से संपर्क किया और उन्हें एक दर्जन पुरानी कारें खरीदने के लिए कहा। फुकांग प्रांत झो शहर। यह धनुष का पहली बार शहर का दौरा था। उन्होंने पाया कि शहर अपनी ऊंची इमारतों और अपनी चौड़ी सड़कों पर यातायात की निरंतर धाराओं के साथ शंघाई की तुलना में बिल्कुल हीन नहीं था। सुबह दस बजे धनुष झो सिटी के हुआंग फैमिली में पहुंचे। फुकांग प्रांत में हुआंग परिवार के पास एक बहुत मजबूत ताकत होने का दावा करने के साथ उनके पास एक बड़े क्षेत्र को शामिल करने वाली भूमि थी जहां उन्होंने अपने परिवार की जागीर का निर्माण किया। जब कार हुआंग परिवार के आवास के सामने के गेट पर पहुंची तो उन्हें मुख्य गेट पोस्ट पर सुरक्षा गार्डों ने रोक लिया। क्या मैं पूछ सकता हूं कि तुम कौन हो? यह एक निजी आवासीय क्षेत्र है, बाहरी लोगों को प्रवेश करने की अनुमति नहीं है। जैसे ही सुरक्षा गार्ड ने धनुष और ली जियाओजी को टैक्सी से बाहर आते देखा, उसने अचानक गहरे स्वर में कहा। टैक्सी को विदा करते हुए धनुष ने फिर सुरक्षा गार्ड की ओर देखा और कहा, हुआंग जिनफू से कहो कि धनुष आया था। उस सुरक्षा गार्ड ने धनुष को कुछ बदसूरत अभिव्यक्ति के साथ घूरते हुए अपनी भौहें टेढ़ी कर लीं। फुकांग प्रांत में बहुत से लोग नहीं थे जो परिवार के मुखिया को उसके नाम से संबोधित करते थे। हालांकि वह धनुष से एक अजीबोगरीब आभा और ली जियाओजी से एक सैन्य पुरुष स्वाद को अस्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था। उसने फिर तुरंत कहा, कृपया प्रतीक्षा करें। ऐसा कहने के बाद उन्होंने एक वॉकी टॉकी उठाया और हुआंग परिवार के मनोर के सुरक्षा कप्तान से संपर्क किया। पांच या छह मिनट बाद हुआंग जिनफू हुआंग परिवार के चार या पांच प्रमुख सदस्यों के साथ हड़बड़ी में सामने के गेट पर पहुंचे। जब उसने फाटक के बाहर दो आदमियों को देखा तो उसने तुरंत अनुमान लगाया कि उनमें से एक धनुष था। क्या आप धनुष मी? खटास बहुत नीचे झुकते हुए हुआंग जिनफू का लहजा सम्मान से भरा था। आह, हुआंग परिवार का मुखिया बहुत विनम्र है।
हाँ, मैं धनुष हूँ, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। हुआंग जिनफू की आंखों में चमक आ गई और वह अपने चेहरे पर उत्साह को छिपा नहीं सके। उन्होंने सम्मानपूर्वक कहा, मुझे कल गुओ सेन से एक रिपोर्ट मिली है और मुझे पता था कि तुम आज आओगे। प्लीज जल्दी अंदर आ जाओ, मैंने चाय बना ली है। धनुष ने सिर हिलाया और हुआंग परिवार की जागीर के सामने वाले गेट से चल दिया। गेट पर मौजूद चार सुरक्षा गार्डों में से हर एक ने धनुष और हुआंग जिनफू को अंदर जाते हुए देखा तो उनके भाव भौंचक्के रह गए। उन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि टैक्सी से आया युवक उनके परिवार के मुखिया से ऐसा व्यवहार करवा सकता है। यह युवक कौन है? क्या यह तरीका इतना अजीब नहीं है कि परिवार के मुखिया का उसके सामने इतना सम्मान हो? हाँ, मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि इस दुनिया में कोई ऐसा भी हो सकता है जो हमारे परिवार के मुखिया से इस तरह का व्यवहार कर सके। यह युवक कितना पवित्र प्राणी हो सकता है। इतने कम महत्वपूर्ण तरीके से एक शक्तिशाली व्यक्ति। आज मुझे इसका अनुभव होने पर विचार करें। यह सौभाग्य की बात है कि हमने उनके साथ अनादर का व्यवहार नहीं किया, नहीं तो हमें परिवार के मुखिया द्वारा कड़ी सजा दी जा सकती थी। हुआंग परिवार के मनोर प्रवेश द्वार के सामने दो दर्शनीय स्थलों की कारें खड़ी थीं। हुआंग जिनफू के हार्दिक अभिवादन के तहत दोनों दर्शनीय स्थलों की कार में सवार हो गए, जबकि ली जियाओजी और हुआंग परिवार के कई अन्य सदस्य दूसरी कार ले गए। श्री तांग, हमारे विनम्र घर में आपकी व्यक्तिगत यात्रा वास्तव में एक सम्मान की बात है। मैंने कल ही हमारे परिवार के सभी मुख्य सदस्यों को फोन किया था। वे सभी अंदर इंतजार कर रहे हैं। हुआंग जी ने मुस्कराते हुए कहा। परिवार के मुखिया हुआंग, कृपया समारोह में खड़े न हो, हम बाहरी नहीं हैं। धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। हुआंग जिनफू की आंखों में चमक आ गई और उन्होंने सिर हिलाया, हाँ हाँ, हम बाहरी बिल्कुल नहीं हैं। जब से मैंने सुना है कि एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल में एक नया बॉस है, मैं वास्तव में आपसे मिलने जाना चाहता था, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप खुद हमारे हुआंग परिवार से मिलने आएंगे। ठीक है, हुआंग परिवार की मेरी यात्रा इसलिए है क्योंकि मेरा एक अनुरोध है कि मुझे आपकी सहायता की आवश्यकता है, धनुष ने कहा। नहीं मिस्टर टैंग, आपका ऐसा कहना ठीक नहीं है, हुआंग जिनफू ने गंभीर रूप से उत्तर दिया। कृपया बिना किसी हिचकिचाहट के कुछ भी मांगें। सबसे पहले कहने की जरूरत नहीं है, बॉस गु मेरे जीवन रक्षक हैं। केवल हम हुआंग परिवार की वर्तमान स्थिति के कारण हम वास्तव में अनंत दावत हॉल के लिए बहुत अधिक एहसानमंद हैं। मैंने एक बार बॉस गु से कहा था कि एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल की सहायता के बिना कोई हुआंग परिवार नहीं होगा। आप जो भी आदेश दें, जब तक आप इसे आदेश दें, हमारा हुआंग परिवार आपकी पूरी सहायता करेगा, भले ही इससे हमारी ताकत समाप्त हो जाए। यदि ऐसा है तो मैं आपको सबसे पहले धन्यवाद देना चाहूंगा, धनुष ने सिर हिलाया और कहा। इसके बाद मैं सियाओसुए को एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल और हुआंग परिवार के बीच घनिष्ठ संबंध को बढ़ावा देने के लिए कहूंगा। हुआंग जिनफू का शरीर कांपने लगा और उसका दिल परमानंद से भर गया। फिर भी वह धनुष के शब्दों के सूक्ष्म अर्थ के बारे में सोचे बिना नहीं रह सका। सियाओसुए, धनुष और गु सियाओसुए के बीच किस तरह का रिश्ता है?
दर्शनीय स्थलों की यात्रा करने वाली दो कारें जल्दी से हुआंग परिवार के निवास के मुख्य भवन में आ गईं। जब वे अंदर गए तो हुआंग परिवार के प्रमुख सदस्यों के एक समूह ने धनुष का स्वागत किया। हुआंग परिवार के सदस्यों का परिचय कराने के बाद धनुष ने सीधे कहा, परिवार के मुखिया हुआंग, क्या हमें बात करने के लिए एक शांत जगह मिलनी चाहिए? यह जानकर कि धनुष उनके साथ एक महत्वपूर्ण मामले पर चर्चा करना चाहता है, हुआंग जिन्फू ने तुरंत उत्तर दिया, चलो मेरे अध्ययन कक्ष में चलते हैं। वहां कोई हमें परेशान नहीं करेगा। परिष्कृत और सुरुचिपूर्ण सजावट के साथ अध्ययन कक्ष दिलचस्प और आकर्षक था। किताबों की अलमारी में बड़ी संख्या में किताबों के अलावा मेज पर लिखने का सेट, कागज, स्याही और स्याही का पत्थर भी था। जब धनुष की नज़र किताबों की अलमारी से हटी और फिर एक शेल्फ पर पड़ी जिसके रैक पर हैंडीक्राफ्ट रखे हुए थे, तो उसकी नज़र अचानक उस पर टिक गई। वह है एक इन्फर्नो स्टोन। धनुष का दिल अचानक कांप उठा। वह शेल्फ से पहले आया और इन्फर्नो स्टोन पर नक्काशी वाले शेर को लेने के लिए अपना हाथ बढ़ाया। क्या तुम्हें पत्थर पर नक्काशी करने वाला यह शेर अच्छा लगता है? इसे हमारे देश के ग्रैंडमास्टर हुआंग बाइकिंग ने उकेरा है। हुआंग जिन्फू ने मुस्कराते हुए कहा। इन्फर्नल स्टोन को धीरे से सहलाते हुए धनुष ने धीरे धीरे हुआंग जिन्फू को देखने के लिए अपना सिर घुमाया और गंभीरता से कहा, इस शेर को तराशने वाले पत्थर के बदले हुआंग परिवार हर तीन साल के लिए अनंत दावत में पुरुषों की संख्या को दोगुना कैसे कर सकता है? हुआंग जिन्फू की आंखों में चमक आ गई जब उन्होंने बिना किसी हिचकिचाहट के उत्तर दिया, चूंकि श्री तांग इसे पसंद करते हैं, कृपया इसे वैसे ही ले जैसा आप चाहते हैं। वह इस समय वास्तव में परमानंद और खुश था। ऐसा इसलिए था क्योंकि उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि पत्थर पर नक्काशी करने वाला इतना अच्छा शेर उसके हुआंग परिवार को हर तीन साल में अनंत उत्सव हॉल में भेजे जा सकने वाले पुरुषों की संख्या को दोगुना करने का मौका देगा। इसके बाद वे हर तीन साल में केवल तीन लोगों को भेज सकते थे। संख्या दोगुनी करने का मतलब था कि वे छह लोगों को भेज सकते थे। हालांकि लगभग हर जत्थे में मौतें हुईं, शेष लोग कुलीन थे जो तब उनके हुआंग परिवार के स्तंभ बन गए। दोनों एक ही अच्छे और संतुष्ट मूड में थे। धनुष और हुआंग जिन्फू अध्ययन कक्ष में सोफे पर बैठे थे। फिर धनुष ने इन्फर्नो स्टोन को हटा दिया और महत्वपूर्ण मामले के बारे में बोलना शुरू किया। फैमिली हेड हुआंग, आप पहले से ही जानते हैं कि मैं एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल का बॉस हूं। मुझे विश्वास है कि आपने मेरी दूसरी पहचान का भी अनुमान लगा लिया होगा। हुआंग जिन्फू की आंखों में एक अजीब रंग चमक आया जब उन्होंने कहा, आप और बीजिंग का तांग परिवार। यह सही है। मैं टैंग परिवार का भी सदस्य हूं, धनुष ने कहा। जब आपने स्टारलाइट समूह के वित्त विभाग के उप निदेशक के ठिकाने की जांच के लिए मेरी मदद मांगी तो मैंने पहले ही कुछ अनुमान लगा लिया था। तांग परिवार और याओ परिवार में वर्तमान में गुआंगयांग और फुकांग के लिए लड़ाई चल रही है और कुछ लोगों द्वारा स्टारलाइट समूह मुख्यालय को जला दिया गया था। हमारी बुद्धि द्वारा की गई जांच के परिणामों के अनुसार यह सूर्य परिवार द्वारा किया गया था। हुआंग जिन्फू ने कहा, हाँ, यह सूर्य परिवार था। इसके अलावा तांग और याओ परिवारों के बीच लड़ाई ने मेरे परिवार को अब नुकसान में डाल दिया है, इसलिए मैं व्यक्तिगत रूप से यहाँ के मुद्दों से निपटने के लिए गुआंगयांग और फुकांग आया हूँ। श्री टैंग, कृपया मुझे अपने विचार खुलकर बताएं।
मैंने अनुमान लगाया था कि आप तांग परिवार के सदस्य थे, इसलिए मैंने पहले ही हुआंग परिवार की सेना को इकट्ठा करने का आदेश दे दिया था। हमने अपनी प्रमुख समूह कंपनियों को भी तैयार किया है, इसलिए आपको हमारे हुआंग परिवार को तांग परिवार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ने के लिए केवल एक शब्द कहने की आवश्यकता है। धनुष खड़ा हुआ और गंभीरता से बोला, धन्यवाद, फैमिली हेड हुआंग। मैं और नहीं कहूँगा। हमारे आने वाले दिन लंबे होंगे, लेकिन मैं हुआंग परिवार को सब कुछ व्यर्थ नहीं जाने दूँगा। यह वही है जो हमें करना चाहिए, वांग जिनफू भी खड़े हुए और मुस्कुराते हुए कहा। जैसे ही दो आदमी फिर से बैठे, वांग जिनफू ने कहा तो मिस्टर टैंग, हमारे लिए आपके क्या निर्देश हैं? मुझे गुआंगयांग में याओ और सन परिवारों और फुकांग में यांग परिवार के बारे में विस्तृत जानकारी चाहिए। इसके अतिरिक्त चूँकि हम ग्वांगयांग में तैनात हैं, मुझे उम्मीद है कि हुआंग परिवार का खुफिया नेटवर्क मुझे सभी आवश्यक जानकारी प्रदान करेगा और हर समय मेरे साथ संपर्क में रहेगा। धनुष ने कहा, मैं आदेश भेजूँगा। वांग जिनफू ने सिर हिलाया और कहा, मैं आपको गुआंगयांग में हुआंग परिवार की खुफिया जानकारी के प्रभारी व्यक्ति का संपर्क विवरण दूँगा। फ़िलहाल मुझे केवल हुआंग परिवार की बुद्धिमत्ता से सहायता की आवश्यकता है, धनुष ने कहा। सशस्त्र बलों के बारे में क्या ख्याल है, मिस्टर टैंग? हुआंग जिनफू ने तुरंत कहा, मेरे पास जो जानकारी है, उसके अनुसार फुकांग के यांग परिवार ने बहुत सारे मार्शल आर्ट विशेषज्ञों को प्रशिक्षित किया है, उन्होंने इस उद्देश्य के लिए कई डोजों की स्थापना की है। प्रत्येक डोजो के प्रभारी व्यक्ति के अलावा उनके पास बहुत सारे मार्शल आर्ट प्रशिक्षु भी हैं, जो यांग परिवार की सेना के महत्वपूर्ण घटक हैं। मुझे अब तक जो जानकारी मिली है, उसके अनुसार यांग परिवार ने गुआंगयांग को बहुत अधिक जनशक्ति नहीं भेजी है। धनुष ने कहा, याओ परिवार के प्रमुख व्यक्ति ने संभवतः यांग परिवार की शक्ति का उपयोग करके गुआंगयांग में सभी तांग परिवार की सेना को हटाने की योजना बनाई है, जिसके बाद वे फुकान प्रांत में तांग परिवार की शक्ति को समाप्त करना चाहते हैं। हालाँकि अब तक सूर्य परिवार सर्वोच्च प्राथमिकता का लक्ष्य है, जिससे पहले ही निपटा जाना चाहिए। मैं समझता हूँ, हुआंग जिनफू ने सिर हिलाया और कहा, संक्षेप में आप हमारे हुआंग परिवार को तब नोटिस करेंगे जब आपको हमें हड़ताल करने की आवश्यकता होगी। एक और चीज भी है जिससे मुझे फैमिली हेड हुआंग को परेशान करना चाहिए, धनुष ने सिर हिलाया और कहा। कृपया बताओ, परिवार के मुखिया हुआंग ने कहा। जहाँ तक मुझे पता है, फैमिली हेड हुआंग और गुआंगयांग प्रांत में नंबर एक व्यक्ति पुराने सहपाठी होने चाहिए। हाँ, वैसे ही मैंने सुना है कि उसके साथ तुम्हारे संबंध भी अच्छे हैं। यह सही है, हुआंग जिनफू ने कहा। मेरे तांग परिवार के करीबी साथी गुआंगयांग में बाई परिवार के मुखिया को वर्तमान में याओ और सन परिवारों के तहत सरकारी अधिकारियों द्वारा जाँच के लिए गिरफ्तार किया गया है। मुझे उम्मीद है कि फैमिली हेड हुआंग आपके पुराने सहपाठी से संपर्क कर सकता है ताकि मैं उसे बचाने में मदद कर सकूँ। फिलहाल उस पर हुई जाँच के नतीजे अभी सामने नहीं आए हैं। मुझे उम्मीद है कि उन्हें उनके पूर्व पद पर बहाल किया जा सकता है। हुआंग जिनफू ने जबरन मुस्कराते हुए कहा, इस मामले से निपटना बहुत मुश्किल है।
जब तक जब तक धनुष से पूछा, जब तक मैं उससे वादा नहीं करता कि वह अपने परिवार को हर तीन साल में अनंत दावत हॉल में लोगों का एक कोटा देगा, हुआंग जिनफू ने कहा। हाल के वर्षों में वह मुझसे उन बलों के बारे में गहनता से पूछ रहे हैं, जिनके तहत हुआंग परिवार के विशेषज्ञों को प्रशिक्षित किया गया है। मैंने अनंत दावत हॉल के बारे में कुछ भी प्रकट करने का साहस नहीं किया, इसलिए मैंने उसे कभी उत्तर नहीं दिया। उसे वादा करो, धनुष ने उसकी ठुड्डी को छुआ और कहा। हुआंग जिनफू की अभिव्यक्ति सीधी हो गई और उन्होंने सिर हिलाया और कहा, मैं गारंटी देता हूं कि इस वादे के साथ वह और उनका परिवार बाई परिवार के सिर को बचाने के लिए अपनी सारी शक्ति लगा देगा। गुआंगयांग प्रांत में बहुत मजबूत शक्ति और प्रभाव होने के बावजूद उनके परिवार में वास्तविक विशेषज्ञों की कमी है, वरना उसका परिवार मेरे हुआंग परिवार से आगे निकल जाता। फिर मुझे आपकी खुशखबरी का इंतजार रहेगा, फैमिली हेड हुआंग, धनुष ने खड़े होकर कहा। देख, हुआंग जिनफू ने तुरंत कहा, मी टैंग, मैंने पहले ही नौकरों को दोपहर का भोजन तैयार करने का निर्देश दे दिया है। आप कैसे हैं? मुझे आपकी सद्भावना को अस्वीकार करना है, धनुष ने अपना सिर हिलाया और कहा, अभी समय बहुत गंभीर है, इसलिए मुझे पहले गुआंगयांग वापस जाना होगा। यह देखकर कि धनुष ने छोड़ने का फैसला किया था, हुआंग जिनफू ने अब उसे रखने की कोशिश नहीं की। हालांकि उसके पास कुछ पहेलियां थीं जिन्हें अभी तक सुलझाना बाकी था। धनुष को देखते हुए जो जाने वाला था, धनुष के साथ बाहर निकलते ही उसके दिमाग में एक विचार आया। उसने धीमी आवाज में कहा, मी टैंग, क्या मैं आपके और बॉस गु के बारे में पूछ सकता हूँ? उसके साथ आपका रिश्ता है। भविष्य में किसी दिन परिवार के मुखिया हुआंग को शायद इसके बारे में पता चल जाएगा, धनुष ने शांति से कहा। गुप्त रूप से मुस्कुराते हुए हुआंग जिनफू को पता था कि यह धनुष का एक चतुर जवाब था। यह स्पष्ट था कि वह उसे इसके बारे में बताना नहीं चाहता था। इसके बावजूद उसने धनुष की पहचान को देखते हुए पूछने की हिम्मत नहीं की। अन्य लोग नहीं जानते होंगे कि अनंत पर्व हॉल कितना भयानक था, लेकिन वह इसके बारे में बिल्कुल स्पष्ट था। फुकांग प्रांत में हुआंग परिवार सर्वोच्च परिवार हो सकता है, लेकिन चिरस्थायी दावत हॉल की तुलना में उनके बीच का अंतर दस गुना है। मामले में कि एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल हुआंग परिवार को खत्म करना चाहता था, हुआंग परिवार के सभी सदस्यों को शायद रातों रात पूरी तरह से मार दिया जाएगा, भले ही उन्होंने बहुत कम लोगों को ही भेजा हो। कोई जवाब न मिलने के बावजूद हुआंग जिनफू अभी भी धनुष के वादे से बहुत संतुष्ट और खुश था। वह पहले से ही कल्पना कर सकते थे कि हुआंग परिवार के अधीन विशेषज्ञों की संख्या कई वर्षों बाद कई गुना अधिक होगी। एक परिवार के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या था? जवाब था उनके सैन्य बल, बेशक। हालांकि शक्ति और धन बहुत महत्वपूर्ण थे, फिर भी वे सैन्य बल के महत्व से परे नहीं थे। आज के युग में वास्तविक धनी और शक्तिशाली परिवारों के पास पूर्ण सैन्य बल होना चाहिए, तभी उन्हें वास्तविक महाशक्ति माना जा सकता है, न कि केवल नाम के लिए। दोपहर से कुछ पहले धनुष गुआन सिटी के होंगपो जिले में लौटे और सीधे कारखाने के लिए रवाना हो गए। वहां टैंग वेई जल्दी से उससे मिला और कहा, भाई, एक बाहरी व्यक्ति हमसे मिलने आया है।
उन्होंने कहा कि हुआंग परिवार के मुखिया ने उन्हें आपसे मिलने के लिए यहाँ आने का आदेश दिया है। मुझे पता है, धनुष ने सिर हिलाया और कहा, उसे हुआंग बिंगचेंग कहा जाता है। टैंग वेई की आँखों में एक अजीब सी रोशनी चमक उठी जब उसने पूछा, भाई, तुमने यह कैसे किया? फुकांग के हुआंग परिवार के लोग हमें यहाँ खोजने क्यों आएँगे? वैसे भी आपके और उनके बीच वास्तव में क्या संबंध है? मेरे पास हुआंग परिवार के मुखिया के साथ कुछ पृष्ठभूमि की कहानी है। धनुष ने मुस्कराते हुए कहा, आप यह भी जानते हैं कि मैं आज व्यक्तिगत रूप से हुआंग परिवार के मुखिया से मिला हूँ। इसलिए मैंने कुछ समय के लिए गुआंगयांग में हुआंग परिवार के खुफिया नेटवर्क को पहले ही उधार ले लिया है। टैंग वेई ने अपना अंगूठा उठाया और प्रशंसा में कहा, भाई, मैं आपकी अधिक से अधिक प्रशंसा करता हूँ। मुझे पता है कि आप साधन संपन्न हैं, यहाँ तक कि दादाजी ने भी आपको गुआंगयांग और फुकांग में मुद्दों से निपटने का पूरा अधिकार दिया था। सच कहूँ तो उस वक्त मुझे थोड़ी हैरानी हुई थी, लेकिन अब मैं समझ गया हूँ। आप बड़े अंकल से भी ज़्यादा काम के हैं। बेतुकी बातें कम बोलोगी न? धनुष अनायास ही हंस पड़ा और बोला, खैर, यह हुआंग बिंगचेंग कहा है? मुझे उसे देखने के लिए ले चलो। ठीक है, तांग वेई मुस्कुराई। इसके तुरंत बाद धनुष सम्मेलन कक्ष में हुआंग बिंगचेंग से मिले। अधेड़ उम्र का आदमी कोमल दिखाई दिया और अपने साथ एक विद्वतापूर्ण आभा लाया। क्या आप हुआंग बिंगचेंग हैं? गुआंगयांग में हुआंग परिवार के खुफिया नेटवर्क के मुख्य पर्यवेक्षक। मैं धनुष हूँ, मैंने आपको पहले फोन किया है। हुआंग बिंगचेंग ने एक सम्मानजनक नज़र दिखाते हुए कहा, मैं हुआंग बिंगचेंग, मिस्टर टैंग हूँ। हमने परिवार के मुखिया के आदेश के तहत गुआंगयांग प्रांत में अपने सभी खुफिया नेटवर्क को पहले ही जुटा लिया है और वर्तमान में यहाँ याओ और सन परिवारों के सभी आंदोलनों की निगरानी कर रहे हैं। हालाँकि हम यह कहने की हिम्मत नहीं करते हैं कि हम तुरंत उन्हें परेशानी का मामूली संकेत खोज सकते हैं। वे निश्चित रूप से हमारे खुफिया कर्मियों की आँखों से बच नहीं सकते हैं, अगर वे कोई बड़ी चाल चलते हैं। तो आप आगे क्या करने जा रहे हैं? धनुष ने सिर हिलाया और मुस्कराते हुए कहा, क्या तुम यहीं रुकोगे? या आप कहीं और रहेंगे और फोन के माध्यम से संपर्क में रहेंगे? मैं अपने मूल स्थान पर रहूँगा, हुआंग बिंगचेंग ने कहा, लेकिन जैसे ही हमें कोई जानकारी मिलेगी मैं आपको सूचित कर दूँगा। असुविधा के लिए खेद है, धनुष ने सिर हिलाया और कहा, कोई बात नहीं, हमें यही करना चाहिए। हुआंग बिंगचेंग ने तुरंत मुस्कराते हुए जवाब दिया। धनुष द्वारा हुआंग बिंगचेंग को विदा करने के बाद जूजी ने वह जानकारी दी जो उसने धनुष को सुलझा ली थी। वह सभी सूचनाओं को पूरी तरह से समझती थी, क्योंकि वे याओ और सन परिवारों के व्यवसायों के सभी डेटा थे, जिन्हें उसने जाँच के लिए लोगों को भेजा था। वास्तव में इसमें सन परिवार के सदस्यों की विशिष्ट सूचियाँ भी शामिल थीं, जो लोग अपने व्यवसायों के प्रभारी थे, उनके अधीन आधिकारिक आंकड़े इत्यादि। धनुष के हावभाव कुछ गंभीर हो गए। उन्होंने पाया कि गुआंगयांग में सूर्य परिवार की ताकत वास्तव में शक्तिशाली थी। सबसे पहले उनके सैन्य बलों के बारे में कहने की जरूरत नहीं थी। गुआंगयांग में सिर्फ उनकी तीन सूचीबद्ध कंपनियाँ अपने आप में एक चौंकाने वाली ठोस ताकत थीं। भाई, मैंने इसे पढ़ लिया है।
यदि हम क्रूर साधनों का उपयोग करते हैं और याओ और सन परिवारों के व्यवसायों को परेशान करते हैं तो ऊपर उल्लिखित व्यवसायों की देखभाल करना बहुत अच्छा होगा। लेकिन सूर्य परिवार के सैन्य बल हमें उनकी ओर झांकने का जरा भी मौका नहीं देते। याओ परिवार की ताकतों के साथ मिलकर हम उनके विरोधी नहीं हैं। क्या हमें यहाँ केवल अपने लोगों पर भरोसा करना चाहिए? कुछ गरिमापूर्ण भाव से धनुष ने अपनी ठुड्डी को सहलाया और दबे स्वर में बोला, सच है, धनुष ने सिर हिलाया और कहा, इसका उल्लेख नहीं करना केवल उनकी स्पष्ट सैन्य शक्ति है जिसकी आंटी जू ने जांच की थी। कौन जानता है कि वे कितने सशस्त्र बलों के साये में छिपे हैं? ऐसा लगता है कि मुझे अभी भी कुछ और सहायकों की तलाश करनी है। टैंग वेई के हाव भाव हिल गए और उन्होंने तुरंत पूछा, तुम्हें और मददगार कहाँ मिलेंगे? जवाब में एक फीकी मुस्कान दिखाते हुए धनुष ने अपना मोबाइल निकाला और एक सेल नंबर डायल किया। इसके जुड़े होने के बाद वह गहरी आवाज में बोला, मुझे दस विशेषज्ञों की आवश्यकता है। उन्हें तुरंत गुआन सिटी के होंगपो जिले में भेज दें। मैं आपको बाद में विशिष्ट पता भेजूंगा। हाँ बॉस, दूसरे पक्ष ने बिजली की तेजी से उत्तर दिया। धनुष के फोन रखने के बाद उसने टैंग वेई और जूजी के चेहरों पर उत्सुकता की अभिव्यक्ति देखी। उसने एक फीकी मुस्कान दिखाई और कहा, आराम करो। हालांकि मैंने केवल दस व्यक्तियों को ही बुलाया था, वे पचास या सौ लोगों के बराबर हैं। हमारा अगला ऑपरेशन सफल होना चाहिए। क्या वे हुआंग परिवार के लोग हैं? जूजी ने जांच की। नहीं, धनुष ने अपना सिर हिलाया और कहा, वे मेरे आदमी हैं। मैं आपका मतलब नहीं समझ पाया। धनुष जूजी हैरान थी और बोली, क्या तुमने कहा था कि वे तुम्हारे आदमी हैं? क्या आप कुछ लोगों को प्रशिक्षित भी करते हैं? हाँ, मैं वास्तव में कुछ लोगों को प्रशिक्षण दे रहा हूं। धनुष ने फीकी मुस्कान के साथ कहा, मैंने अपने परिवार के पूर्वजों को पहचानने से पहले ही अपना व्यवसाय शुरू कर दिया था। अपने लोगों को चुने बिना व्यवसाय को जारी रखना बहुत मुश्किल काम होगा। आप वास्तव में अपना खुद का व्यवसाय चला रहे हैं? जूजी हैरान थी। टैंग वेई ने बीच में कहा, आंटी जू, इस मामले को परिवार में कुछ ही लोग जानते हैं। वास्तव में मेरे इस भाई ने पहले ही एक कंपनी स्थापित कर ली थी और एक व्यवसाय शुरू कर दिया था जब वह अभी भी हाई स्कूल में था, इससे पहले कि परिवार ने उसे ढूंढा। उसे नीचे मत देखो। यहां तक कि प्रसिद्ध कांगजिया, दुनिया का सबसे अद्भुत स्वर्ण प्रबंधक, मेरे भाई के काम में मदद कर रहा है। कांगजिया, जूजी ने अनैच्छिक रूप से चिल्लाया, धनुष, इसका मतलब है आप मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन के हैं। बॉस, यह सही है, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा, मैग्निफिसेंट टैंक कॉर्प वास्तव में मेरी कंपनी है, लेकिन मैंने इसे अभी शुरू किया है और काफी पूंजी निवेश की है, इसलिए इसे अभी तक कोई लाभ नहीं हुआ है। इस समय जूजी ने जिस तरह से धनुष को देखा वह पहले से बिल्कुल अलग था। उसने धनुष को उसकी रणनीति, संसाधनशीलता और सैन्य बल के लिए स्वीकार किया और उसकी प्रशंसा की, लेकिन व्यापार के मामले में वह सोचती थी कि वह उससे कहीं अधिक कुशल है।
हालाँकि उसने कभी नहीं सोचा था कि धनुष वास्तव में मैग्निफिसेंट टैंक कॉर्प का बिग बॉस था, यहाँ तक कि कांग जिया भी उसके लिए काम करने के लिए तैयार हो गई। कांग जिया कौन था? वह सोने की प्रबंधक थी जिसे चीन के सभी व्यवसायी अपने सपनों में देखना चाहते थे। सूचीबद्ध कंपनियों के किसी भी बिग बॉस की तुलना में व्यापारिक दुनिया में उनकी प्रतिष्ठा अधिक शानदार थी। अद्भुत! भले ही जूजी के पास एक हज़ार शब्द थे जो वह कहना चाहती थी, लेकिन अंततः वह केवल इतना ही बोल सकी। धनुष ने जवाब में केवल एक उदासीन मुस्कान दी और फिर कहा, आप सभी आराम करें। मुझे ऑपरेशन प्लान के बारे में सोचने की ज़रूरत है। अगर हमें हुआंग परिवार से कोई सूचना मिलती है तो हम आज रात कार्रवाई करेंगे। आप पहल करने जा रहे हैं, जूजी हैरान थी। शुरुआत करने के लिए दुनिया में रक्षा का सबसे अच्छा रूप हमेशा अपराध है, धनुष ने सिर हिलाया और कहा, हमने कल जीत हासिल की थी, लेकिन याओ और सन परिवार इसे नहीं खरीदेंगे। इस प्रकार हम इस तरह की स्थिति में हड़ताल करने की पहल करेंगे। और यह वास्तव में सबसे अच्छा समय है। जूजी और टैंग वेई ने एक दूसरे को देखा और उन्होंने एक साथ सिर हिलाया। वे बता सकते थे कि धनुष का तर्क वाजिब था। युद्ध में अपने शत्रु को औचक आक्रमण से दबोच लेना चाहिए। दो घंटे बाद धनुष कमरे से बाहर आया। उन्होंने याओ और सन परिवारों की सेना की स्थिति के बारे में अपने ज्ञान के अनुसार एक युद्ध योजना तैयार की थी। उन्होंने यह कहने की हिम्मत नहीं की कि योजना एकदम सही थी। फिर भी उन्हें विश्वास था कि जब तक ऑपरेशन योजना को अच्छी तरह से क्रियान्वित किया जाता है, यह याओ और सन परिवारों के लिए एक बड़ा झटका होगा। धनुष दस आदमी आ गए हैं। धनुष को बाहर आते देख जूजी, जो लंबे समय से कमरे के बाहर इंतज़ार कर रही थी, ने तुरंत सूचना दी। सिर हिलाते हुए और उसे ऑपरेशन की योजना सौंपते हुए धनुष ने कहा, पहले इसे देख लो। अगर आपको लगता है कि इसमें कोई समस्या नहीं है तो हम इस योजना के अनुसार कार्रवाई शुरू कर देंगे। ठीक है, मैं उन्हें पहले देख लूँगा। धनुष फिर इमारत से चला गया। जब वह बाहर आया तो उसने देखा कि दस आदमियों की एक पंक्ति भाले की तरह सीधी खड़ी है। उसने चुपके से अंदर सिर हिलाया। आप में से कौन गुलैंग लोन वुल्फ है? मैं गुलैंग हूँ। बॉस को रिपोर्ट करना। एक दुबले पतले आदमी ने एक कदम आगे बढ़ाया और आदरपूर्वक कहा, मैं आपकी गति से बहुत संतुष्ट हूँ। धनुष ने सिर हिलाया और कहा, जाओ अब आराम करो और आज रात अगले आदेश की प्रतीक्षा करो। हाँ, गुलैंग ने गहरे स्वर में उत्तर दिया। जैसे ही शाम ढली, हुआंग बिंगचेंग ने अपनी बुद्धि द्वारा एकत्रित की गई जानकारी को वितरित करने के लिए किसी को भेजा, जो जूजी की तुलना में अधिक विस्तृत था। धनुष और अन्य लोगों द्वारा उन्हें पढ़ने के बाद उन्होंने पहले से तैयार की गई युद्ध योजना में कुछ संशोधन किए। भाई, सब सेट हो गया है। हम अब आपके आदेश की प्रतीक्षा कर रहे हैं। टैंग वेई बाहर से अंदर घुसा और उसने गहरे स्वर में बात की। धनुष ने सिर हिलाया। जैसे ही वह इमारत के बाहर आया और उसने आदमियों की पाँच कतारें देखीं और प्रत्येक पंक्ति में दस आदमी थे, तब उसने संतोष के साथ सिर हिलाया और कहा, तुमने मेरे द्वारा तैयार की गई युद्ध योजना को पहले ही देख लिया है।
आज रात हम तीन दलों में विभाजित होंगे। पहले और दूसरे लक्ष्यों पर हमला करने के लिए ली जियोजी के नेतृत्व में 20 आदमियों के एक दस्ते का नेतृत्व किया जाएगा। गुलैन तीसरे और चौथे लक्ष्य को मारने के लिए 20 आदमियों के एक और दल का नेतृत्व करेगा, जबकि मैं व्यक्तिगत रूप से पांचवें और छठे लक्ष्य को भेदने के लिए 10 आदमियों के एक दस्ते का नेतृत्व करूंगा। आज रात का मिशन याओ और सन परिवारों के इन छह गढ़ों पर कब्जा करना और उनके पारिवारिक व्यवसायों को बिजली की गति से नष्ट करना है। कारें और हथियार सभी तैयार किए गए हैं। हताहतों की संख्या कम करने के लिए हम चुपके से हमले करेंगे। जहां तक संभव हो, यदि दुश्मन अभी तक हमारा पता नहीं लगा पाया है तो बंदूकों का उपयोग न करने का प्रयास करें। हम दस सौ तेईस पर ऑपरेशन शुरू करेंगे। अपने लक्षित स्थान पर पहुंचने के बाद लक्ष्यों की विशिष्ट स्थिति को स्पष्ट रूप से देखें और किसी भी समय कोई असामान्य स्थिति होने पर मुझे रिपोर्ट करें। इसके तुरंत बाद धनुष ने अपना हाथ लहराया और ली जियाओजी और गुलैन के दस्ते जल्दी से कारखाने से चले गए। धनुष के पास खड़े होकर तांग वेई ने गंभीरता से कहा, भाई, मुझे युद्ध में भाग लेना चाहिए। मैं आपके दस्ते का पालन करूंगा। आप और मैं दोनों टैन परिवार के सदस्य हैं। यदि तुम युद्ध करने के लिए जा सकते हो तो मैं भी यह कर सकता हूं। अगर हम सब जा रहे हैं तो इस जगह की कमान कौन संभालेगा? धनुष ने कहा। धनुष टैंग वेई को अपने साथ जाने दो। यह स्थान मुझ पर छोड़ दो, जूजी ने कहा। धनुष ने सिर हिलाने से पहले एक पल के लिए चुप हो गए और कहा, तो हमारे साथ आओ, लेकिन आपको मेरे साथ रहना चाहिए और किसी भी खतरनाक स्थिति का सामना करने पर तुरंत पीछे हटना चाहिए। कोई बात नहीं, टैंग वेई ने एक संतुष्ट मुस्कान दी। Guan city imperial night club. Sun family के मुखिया का छोटा भाई सन फिलोंग अपने कई दोस्तों के साथ शराब पी रहा था, जबकि युवा लड़कियों की एक टोली असाधारण सेवाएं दे रही थी। यह गुआन शहर वास्तव में एक अच्छी जगह है। यह उत्तर पश्चिम में हमारे स्थान से काफी बेहतर है। बॉस सन, हम दस साल से अधिक समय से दोस्त हैं, है ना? हमने आपको कई बार कहा कि हम यहाँ आना चाहते हैं, लेकिन आपने हमेशा कहा कि आप किसी चीज में व्यस्त हैं। लेकिन इस बार गुआन सिटी आकर वास्तव में हमें निराश नहीं किया। एक गंजा अधेड़ आदमी, जिसके गले में सोने की चेन लटकी हुई थी, एक लड़की को गले लगाते हुए जोर जोर से हंसने लगा। सन फीलोंग के मुंह के कोने पर मुस्कान का एक निशान जैसा उन्होंने कहा, वास्तव में दस साल से अधिक हो गए हैं। लेकिन तुम सब व्यस्त पुरुष हो, वैसे भी तुम मेरी देखभाल के लिए समय कब निकाल सकते हो? क्या ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि हमारा सन परिवार तांगों के खिलाफ लड़ने के लिए याओ परिवार में शामिल हो गया था? भले ही मैंने अपना चेहरा मोटा करके आपसे आने और मदद करने के लिए कहा हो, आप अब यहाँ नहीं होंगे। हाँ हाँ। हे सन फिलोंग द्वारा आमंत्रित कई बड़े लोग शराब का गिलास पीते ही हंस पड़े। बम लात मारकर दरवाजा खोला गया क्योंकि छह हट्टे कट्टे हथियारबंद लोग अंदर घुसे और गोलियां चलानी शुरू कर दी। सबसे आगे बड़ा अधेड़ उम्र का आदमी एक अच्छा निशानेबाज था और उसकी फायरिंग की गति बेहद तेज थी। उसने कमरे के अंदर चार लोगों में से दो को मार डाला।
यहाँ तक कि सन फीलोंग के आसपास के उन चार लोगों के पास भी वापस लड़ने का कोई मौका नहीं था और वे सभी मारे गए। छह बड़े आदमियों ने महिलाओं को ज़िंदा छोड़ दिया। सन फीलोंग और अन्य लोगों को जल्दी से मारने के बाद वे तुरंत कमरे से बाहर चले गए। बाहर चार लाशें गलियारे में गिर गईं, जबकि इंपीरियल नाइट क्लब में दर्जनों अन्य मारे गए। उनमें से ज़्यादातर चाकुओं से गोद कर मारे गए। पीछे हटो। चलो दूसरे लक्ष्य की ओर भागते हैं। सबसे अधिक लोगों को मारने वाले बड़े आदमी पर नज़र डालते हुए ली जियाओजी ने गहरी, नीची आवाज़ में कहा, Guan city red star bath centre. स्नान मनोरंजन केंद्र आजकल अच्छा व्यवसाय था और कई आगंतुक महिलाओं को खोजने आते थे। कार्यालय में सूर्य परिवार के प्रभारी प्रबंधक बैठे थे। एक सुंदर लड़की उसके पास बैठी, कॉफ़ी का प्याला हिलाते हुए मैनेजर को देखकर मुस्करा रही थी। रात के दस बज रहे थे। बहुत सारे आगंतुक स्नान केंद्र के पास के स्थानों के आसपास ठगों की ओर झुक गए। उनकी हरकतें विशेष रूप से निर्मम थीं क्योंकि लगभग कोई भी व्यक्ति जो उनके चाकुओं से मिला था, एक हिंसक मौत मर गया। महज एक दो मिनट के अंदर दर्जनों बदमाशों को मार गिराया जा चुका था। बम। कार्यालय का दरवाज़ा रौंद कर खुला हुआ था। भीतर किसी का साया चमक उठा। गुलैंग के हाथ में खंजर सटीक रूप से सन परिवार के प्रभारी प्रबंधक को भेद गया और अंदर की लड़की चिल्ला उठी। गुलैंग ने सीधे उसे बेहोश कर दिया, जिसके बाद वह मुड़ा और चला गया। गुआन सिटी गोल्डन इन। यह एक छोटा सा निजी क्लब था जिसमें एक ऐसा क्षेत्र शामिल था जिसे सन परिवार द्वारा नियंत्रित किया जाता था। साइट के प्रभारी सन परिवार के एक उत्कृष्ट जूनियर सन शियाओयू थे। हालाँकि इस स्थान पर सूर्य परिवार से संबंधित कई सशस्त्र बल थे। उनमें से अधिकांश सूर्य परिवार द्वारा प्रशिक्षित विशेषज्ञ थे, जिनके पास असली मार्शल आर्ट कौशल था। क्लब हाउस का पिछवाड़ा एक जीवित क्वार्टर के साथ साथ उन विशेषज्ञों के लिए सामान्य प्रशिक्षण स्थान था जो जनता के लिए नहीं खोला गया था। आज रात जगह बहुत शांत और शांतिपूर्ण थी। तांग परिवार के खिलाफ सूर्य और याओ परिवार की सेना के बीच हालिया गठबंधन के कारण सूर्य परिवार के तहत मार्शल आर्ट विशेषज्ञों के इस समूह ने आदेशों की प्रतीक्षा करते हुए अपनी ऊर्जा को फिर से भरने और बनाने के लिए पहले आराम किया था। सन शियाओयू ने अभी तक आराम नहीं किया था, क्योंकि वह इस समय एक महिला के साथ संभोग कर रहा था। कश, एक तेज मित्सुबिशी सेना के चाकू से उसकी पीठ में वार किया गया। जिस क्षण चाकू को बाहर निकाला गया, सुन शियाओयू का रंग भयानक रूप से पीला पड़ गया। जब उसने अचानक ऊपर देखा तो वह सदमे से अभिभूत हो गया क्योंकि उसने पाया कि बिस्तर के पास खड़ा व्यक्ति बहुत युवा था। आप कौन हैं? वह बहुत तेज़ी से पलटा और अनैच्छिक रूप से अलार्म में चिल्लाया। धनुष के मुँह पर मुस्कान का एक स्पर्श प्रकट हुआ क्योंकि उन्होंने अपने आध्यात्मिक ज्ञान का उपयोग करते हुए देखा कि सूर्य परिवार के तहत दर्जनों मार्शल आर्ट विशेषज्ञ नींद में एक एक करके मारे जा रहे हैं। उसने एक ठंडी और अलग मुस्कान दी और कहा, सन शियाओयू, तुम सन परिवार के मृत सदस्यों के पहले बैच के हो। लेकिन आप निश्चिंत रह सकते हैं, क्योंकि आपकी यात्रा में आपके साथ और भी लोग शामिल होंगे। मैं गारंटी देता हूँ कि आपका सन परिवार जल्द ही गुआंगयान प्रांत से गायब हो जाएगा और फिर कभी नहीं आएगा।
धनुष की आवाज़ अभी फीकी नहीं पड़ी थी क्योंकि उसके हाथ में मित्सुबिशी सेना का चाकू सुन शियाओयू की भौहों के बीच बिजली की तेज़ी से घुस गया था। इसी दौरान तकिए के नीचे से बंदूक निकालने की कोशिश कर रही नग्न महिला के पेट पर धनुष ने लात मारी। उसे लात मारने के बाद धनुष सुशियाओयू की भौहों पर मित्सुबिशी सेना के चाकू को पकड़ने के लिए एक तरफ़ चला गया और महिला के दिल पर वार कर दिया। एक दुश्मन दुश्मन था, चाहे स्त्री हो या पुरुष। और धनुष इस बात से अच्छी तरह वाकिफ थे कि महिलाएँ कभी कभी पुरुषों से ज़्यादा भयानक होती हैं। उसका चेहरा अचानक बदल गया। उनके आध्यात्मिक ज्ञान के निरीक्षण में उनके अधीन दो व्यक्ति जो हत्याओं को अंजाम दे रहे थे, उन्हें एक कमरे में लोगों को मारने के बाद दुश्मनों में से एक ने पाया। उस आदमी ने चुपके से हमले को भांप लिया और पलटवार करने के लिए अपनी बंदूक निकालने वाला था। सुन परिवार के बाकी मार्शल आर्ट विशेषज्ञ बंदूक की तेज आवाज़ से जाग गए थे। गलियारे में खुले कमरों के बीच धनुष अत्यंत तेज गति से चला। कमरों से निकलने वाला एक एक ताकतवर आदमी एक पल में मारा जाएगा। जैसे कहावत है कि हर दस कदम पर एक आदमी को मारना, धनुष ने न केवल इसे हासिल किया, बल्कि इससे भी बेहतर किया। गलियारा दसियों मीटर लंबा था। जैसे ही वह एक छोर से दूसरे छोर तक दौड़ा, उसके हाथों मारे गए शत्रुओं की कुल संख्या बारह थी। कुछ ही समय में भयंकर युद्ध समाप्त हो गया। क्लब हाउस के पिछवाड़े में सभी दुश्मनों के मारे जाने के बाद धनुष और उनके दल ने पहले से तैयार गैसोलीन को उन जगहों पर डाला, जहाँ आग लगाना आसान था। क्लब हाउस के पूरे पिछवाड़े में आग लगा दी गई। भाई, यह हो गया है, तांग वेई धनुष के सामने दो अंगरक्षकों के साथ आई, जो कान से कान तक मुस्करा रही थी। बहुत अच्छा धनुष ने सिर हिलाया और कहा, इस ऑपरेशन में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हमारी पहचान उजागर न हो, इसलिए हमें पहले सभी निगरानी उपकरणों को नष्ट करना होगा। चलो जल्दी चलो। हमें छठे लक्ष्य के लिए सर्वश्रेष्ठ समय बनाना होगा। टैंग वेई चौंक गया क्योंकि उसने पूछा, हम क्लब हाउस के सामने वाले कार्यालय को नहीं जलाएँगे। क्लब हाउस में कई मेहमान हैं, धनुष ने अपना सिर हिलाया और कहा, अगर हम क्लब हाउस जलाते हैं तो बहुत सारे बाहरी लोग फंस जाएँगे। इसके अलावा, अगर हम इसे नहीं भी जलाते हैं तो आज रात के बाद कुछ ही लोग इस जगह पर आएँगे। टैंग वेई ने यह सुनकर मुस्कुराते हुए सिर हिलाया, आप सही कह रहे हैं। आग एक ऐसी चीज़ है जिससे हर कोई परहेज करता है। अगर मैं यहाँ अपना समय बिताता हूँ और आग और हत्या का अनुभव करता हूँ तो मुझे डर है कि मैं भविष्य में यहाँ दोबारा नहीं आऊँगा। इसके तुरंत बाद बारह का समूह चुपचाप दीवार के माध्यम से निकल गया। खून की एक बेहोश गंध हवा में उड़ गई क्योंकि काले बादलों ने अनजाने में आकाश से भरे सितारों को ढक लिया था। मानो पूरी दुनिया नींद में सो गई हो। इन छह स्थानों से याओ और सन परिवारों द्वारा प्रशिक्षित 200 से अधिक विशेषज्ञों को बेरहमी से मार डाला गया। चार स्थानों में से तीन याओ और सन परिवारों की समूह कंपनियाँ और एक महत्वपूर्ण गोदाम पूरी तरह से जल गया था। गुआन सिटी रिवरबे मनोर। विला की दूसरी मंजिल पर खिड़की के सामने याओ सिन्हुआ ने एक भयंकर अभिव्यक्ति के साथ एक क्रिस्टल कप को जमकर तोड़ा। उसके सामने खड़े एक पुरुष और एक महिला ने वातावरण के कारण ज़ोर से सांस लेने की भी हिम्मत नहीं की, जबकि टॉपरसन और एमुरुई ने अपने हाथों में आग्नेयास्त्रों को बजाते हुए विपरीत सोफे पर अपने सिगार को धूम्रपान किया।
बम। दरवाज़ा जबरन खोला गया क्योंकि एक पीला सा दिखने वाला युवक कमरे में घुस आया और जल्दी से चिल्लाया, यंग मास्टर, मिंग डिंग ग्रुप के मुख्यालय में आग लगा दी गई थी। निगरानी नियंत्रण कक्ष में चार सुरक्षा गार्ड मारे गए। कंपनी द्वारा अंदर रखे गए सभी सैंपल भी जल गए। सबसे खास बात यह है कि नए प्रोडक्ट के सैंपल और डेटा अंदर थे। इस बार हमारा नुकसान बहुत बड़ा है। याओ शिन्हुआ की पुतली सिकुड़ गई और उसका शरीर अचानक कांपने लगा। वह मिंग डिंग समूह द्वारा शोधित और विकसित किए गए नए उत्पाद को जानता था। यह मूत्रमार्ग शोध के लिए एक नई दवा थी। आज दोपहर इस नए उत्पाद के अनुसंधान एवं विकास मुख्य शोधकर्ता ने सिर्फ नमूने और अनुसंधान एवं विकास डेटा मुख्यालय को भेजे थे और उन्हें उत्पाद का विवरण भी समझाया था। मल, मैंने उन चीजों को कंपनी के मुख्यालय में क्यों रखा? अफसोस और रोष से भरे याओ सिन्हुआ की उग्र अभिव्यक्ति मुड़ गई। अंगूठी अंगूठी अंगूठी। टेबल पर रखे मोबाइल की रिंगटोन बज रही थी। याओ सिन्हुआ ने मोबाइल पकड़ा, फिर भी कॉलर आईडी नहीं देखी। वह सख्त आवाज में बोला, अब क्या हुआ? यंग मास्टर याओ, एक बड़ी घटना। अज्ञात लोगों ने अभी अभी हमारे सन फैमिली के नाइट क्लब और बाथ सेंटर पर हमला किया। गोल्डन इन क्लब हाउस में बड़ी संख्या में हमारे सशस्त्र कर्मी मारे गए और क्लब हाउस को जला दिया गया। कंपनी समूह के मुख्यालय को भी जला दिया गया और कई सुरक्षा गार्ड मारे गए। मेरा मेरा छोटा भाई सुन फीलॉन भी मर गया। फोन से सन फैमिली के मुखिया सुन फीली की आवाज आई। अपना मुंह खोलने के बावजूद याओ सिन्हुआ कुछ नहीं कह सके। काफी देर तक घुटन महसूस करने के बाद तभी वह कड़वाहट से बोला, तुरंत रिवर बाय मैनर आ जाओ, मुझे आपका इंतजार रहेगा। ठीक है, सुन फेली ने जवाब दिया और सीधे फोन काट दिया। याओ सिन्हुआ खामोश हो गया। उसके चेहरे पर उग्र अभिव्यक्ति धीरे धीरे कम हो गई। जैसे ही वह सोफे पर वापस बैठा और बुदबुदाया, दिलचस्प है, यह बहुत दिलचस्प है। इस तरह की शैली और क्षमता टैंग युनपेंग की नहीं है। वह जूसू प्रांत के गवर्नर हैं, इसलिए वह इस तरह से पागल नहीं हो सकते। कौन है भाई? तांग वी. उस बच्चे के पास शक्तिशाली पूंजी है, लेकिन टैंग परिवार की खुफिया इतनी स्पष्ट रूप से हमारी जांच कैसे कर सकती है? सोफे में बैठे टॉपरसन ने अचानक अपने शरीर को उठाया और पूछा, कप्तान याओ, क्या आप इस तांग वेई के बारे में अच्छी तरह से जानते हैं? क्या उसने किसी कठोर सैन्य प्रशिक्षण या कुछ और का अनुभव किया है? वह कोई सैन्य प्रशिक्षण कहाँ से प्राप्त कर सकता था? याओ सिन्हुआ ने अपना सिर हिलाया और कहा, वह बीजिंग का प्लेबॉय है। वह टैन परिवार के लिए कुछ व्यवसाय चलाता है, लेकिन वह कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो ऐसा कुछ कर सकता है। वह सिर्फ ताइक्वांडो का अभ्यास करता है, इसलिए वह एक औसत व्यक्ति से थोड़ा ही मजबूत है। यह उसे नहीं होना चाहिए। टॉपरसन ने अपना सिर हिलाया और कहा, चंगबू टाउन में अर्थ कैबिनेट फैक्ट्री में हमारे लोगों पर हमला करने वालों में एक विशेषज्ञ होना चाहिए। वह आदमी बहुत शक्तिशाली है और मुझे डर है कि मेरे पास ऐसा अद्भुत कौशल नहीं है। मैंने मृतकों के शरीर पर सभी घावों की जांच की है।
उनमें से कई को चाकू से मार दिया गया था। याओ सिन्हुआ की अभिव्यक्ति टिमटिमा गई। उन्हें टॉपरसन की क्षमताओं के बारे में बहुत जानकारी थी। अगर वह खुद को दुश्मन से कमतर महसूस करता है तो इसका मतलब है कि उसे सतर्क रहना होगा। समय ने भाग लिया। आधे घंटे बाद सनफेले एक दर्जन अंगरक्षकों के साथ रिवरबे मैनर पहुँचे। फैमिली हेड सन, कृपया बैठ जाइए, याओ सिन्हुआ ने सामने सोफे की ओर इशारा किया और शांति से कहा। कड़वे भाव के साथ सन फेली ने कहा, यंग मास्टर याओ, मेरे सन परिवार को आज रात भारी नुकसान उठाना पड़ा है। टैंग परिवार पागल हो गया है। हमारे सन परिवार के व्यवसायों पर हमला करने में उन्हें कोई हिचकिचाहट नहीं है। मेरे लिए यह स्वीकार करना सबसे कठिन है कि वे हमारे सन फैमिली टर्फ की साइटों को अपने हाथों की हथेली की तरह जानते हैं। आश्चर्यजनक हमले बहुत तेज थे और वे सफल होने के बाद तेजी से पीछे हट गए। मेरे पास किसी को बचाने का समय नहीं था। मेरे याओ परिवार से संबंधित दो साइटों पर भी हमला किया गया था और हमने बहुत से लोगों को भी खोया है। हमारे मिंगडिंग समूह का मुख्यालय तांग परिवार के स्टारलाइट समूह की तरह ऐसी जगह नहीं है जहाँ कोई भी जा सकता है और आसानी से जा सकता है। याओ सिन्हुआ ने शांति से कहा, क्या आपको यहाँ आने से पहले यह खबर नहीं मिलनी चाहिए? हाँ, सनफीली ने सिर हिलाया और कहा, लेकिन तांग परिवार के लोगों ने वैसे भी क्या किया? मुझे नहीं पता। याओ सिन्हुआ ने अपना सिर हिलाया और कहा, तांग युनपेंग पहले से ही जुसु प्रांत में वापस आ गया है। वे मूल रूप से रेड मेपल विला कॉम्प्लेक्स में तैनात थे, लेकिन वह जगह अब सुनसान है। जिन लोगों को मैंने गुप्त रूप से उन पर नजर रखने के लिए वहां भेजा था, वे भी मारे गए थे। मैं नहीं जानता कि अब उनका बसेरा कहाँ है। तो क्या करें? सन फेली ने अपनी भौहें सिकोड़ लीं और उत्सुकता से पूछा, हमने अभी अभी इतने नुकसान खाए हैं, क्या हम बस बैठकर मरने का इंतजार करते हैं? क्या आपको लगता है कि बैठना और मृत्यु की प्रतीक्षा करना मेरे स्वभाव में है? याओ सिन्हुआ की अभिव्यक्ति ठंडी और कड़क हो गई, हमने उनकी राह खोदी है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उन्हें ढूंढा जाए और फिर उन्हें नष्ट करने के लिए अपनी पूरी ताकत इकट्ठी कर ली जाए। मेरे पास उन हत्यारों को खोजने में कोई कसर नहीं छोड़ने का आदेश है, सन फेली ने गंभीरता से कहा। मेरे सन परिवार का खुफिया नेटवर्क वर्तमान में अधिकतम गति से काम कर रहा है, इसलिए हम उन्हें तब तक ढूंढ पाएंगे जब तक वे गुआंगयांग में हैं। तांग परिवार ने आज रात हमें एक बड़ा झटका देने की तैयारी की थी। याओ शिन्हुआ ने सिर हिलाया और कहा, पहले अपने सैन्य बल को जुटाने पर ध्यान केंद्रित करने से पहले अपने नुकसान का विश्लेषण करें। जब तक हम उनके निशान पा सकते हैं, मैं व्यक्तिगत रूप से हमले का नेतृत्व करूंगा। तांग परिवार की सभी सेनाएं अब गुआंगयांग प्रांत में नहीं होनी चाहिए। हमें गुआंगयांग में तांग परिवार की शक्ति और प्रभाव को उखाड़ फेंकना चाहिए, सुन फीली ने कहा, नहीं तो मेरी रातों की नींद हराम हो जाएगी और बाद में मैं चैन से खाना नहीं खा पाऊंगा। यंग मास्टर याओ, मेरी खुशखबरी का इंतजार करो। मैं आपके गुस्से को समझता हूं क्योंकि मैं भी बहुत गुस्से में हूं, याओ शिन्हुआ ने सिर हिलाया और कहा, लेकिन अब हमारे लिए भ्रमित होने का समय नहीं है। टैंग परिवार के पास एक शक्तिशाली व्यक्ति है। हालांकि मुझे नहीं पता कि वह व्यक्ति कौन है, मैं वास्तव में उसके साथ यह खेल खेलना चाहता हूं। कभी कभी बहुत कमजोर प्रतिद्वंद्वी के साथ खेलना बहुत उबाऊ होता है।
लेकिन यह कीमत केवल मजे करने के लिए बहुत बड़ी है, सुन फीली ने कड़वी मुस्कान बिखेर दी। आज रात थी, लेकिन केवल एक दुर्घटना थी, याओ शिन्हुआ ने आत्मविश्वास से कहा, विपरीत पार्टी को आज रात एक बड़ा फायदा हुआ है। इसलिए वे शायद पीछे हट जाएंगे और कुछ समय के लिए रुके रहेंगे। वैसे उन सरकारी अधिकारियों को बताएं जिन्हें आपने समझा है कि बाई यांग को दोषी ठहराने के लिए कोई उपाय खोजें। जब तक वह अपने आपराधिक आरोपों का दोषी पाया जाता है, तब तक बाई परिवार को साफ करना और खत्म करना आसान होगा। इसे दुश्मन की एक भुजा को काटने के रूप में माना जा सकता है। यंग मास्टर याओ, आज रात से पहले बाई यांग को दोषी ठहराना बहुत आसान होता। जब तक हम दबाव बनाते रहे, यह कुछ दिनों के भीतर हो सकता था। सन फेली ने बेबसी से कहा, हालांकि आज रात जो हुआ वह बहुत बड़ा है। मुझे विश्वास है कि यह निश्चित रूप से पूरे गुआंगयान प्रांत में हलचल मचाएगा। मुझे डर है कि देश की उन बड़ी ताकतों को भी पता चल जाएगा कि वास्तव में क्या हुआ था। इस बार मेरे सन फैमिली की तो बात ही छोड़ दें, यहां तक कि ऊपर वाले भी बाई फैमिली की बात पर ध्यान नहीं देंगे। याओ शिन्हुआ ने अपनी भौहें सिकोड़ते हुए धीरे से कहा, चूंकि हमारे पास फिलहाल बाई यांग को दोषी ठहराने का कोई तरीका नहीं है, तो हम उसे पीड़ित करने के लिए जेल में कुछ लोगों को खरीद लेंगे। अगर फिर भी बात न बनी तो सीधे उसे मार डालो। उसके आत्महत्या करने का दृश्य बनाने के लिए किसी भी तरह का उपयोग करें और इसकी घोषणा करें। मेरा मानना है कि मुझे आपको यह सिखाने की जरूरत नहीं है कि यह कैसे करना है, ठीक है। यंग मास्टर याओ, निश्चिंत रहें। सुफेली की आंखों में चमक आ गई और उन्होंने सिर हिलाया और कहा, मैं गारंटी देता हूं कि बाई यांग कल रात तक जीवित नहीं होंगी। सुबह होने से पहले गुआन शहर होंगपो जिला। धनुष द्वारा अपने दस्ते को कारखाने में वापस ले जाने के कुछ समय बाद ली जियाओजी और गु लैंग के दस्ते भी वापस आ गए। तांग वेई और जूजी सहित पांचों तब सम्मेलन कक्ष में एकत्रित हुए। ठीक है, बात करते हैं। ऑपरेशन कैसे पूरा हुआ? धनुष मुस्कुरा रहा था और उसने सिगरेट सुलगाई और एक गहरा कश लिया। ली जियाओजी ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे खुशी खुशी हत्या किए काफी समय हो गया है। आज रात हमने बासठ शत्रुओं का सफाया कर दिया है। दो लोगों की मौत हो गई और चार घायल हो गए, लेकिन घायल भाइयों की जान को खतरा नहीं है। गुल्लैन ने डलीली कहा, हमने चौहत्तर लोगों को खत्म कर दिया है, हमारे केवल तीन लोग घायल हुए हैं, कोई नहीं मरा। ली जियाओजी एक पल के लिए अचंभे में पड़ गए और फिर उन्होंने एक कड़वी मुस्कान बिखेर दी। उसने सोचा कि उसके समूह ने सबसे अच्छा किया है, लेकिन इस रहस्यमयी गुल्लैंग की तुलना में वह थोड़ा बुरा निकला। तुम लोगों ने अच्छा काम किया। आपने बहुत कम कीमत पर कई दुश्मनों को मार गिराया है। यह वास्तव में एक महान योग्यता है। धनुष ने सिर हिलाया और कहा, मेरे अंत में चीजें भी बहुत सुचारू रूप से चलीं और हमने दुश्मन के लगभग सौ लोगों को बिना किसी हताहत के मार डाला। हमने गुआंगयांग में याओ और सन परिवार के पुरुषों में से शायद एक तिहाई लोगों को हटा दिया है। अगर हम आज रात बीजिंग में अपने परिवार को इस जीत की सूचना देते हैं तो दादाजी खुश होंगे। तांग वेई हंसे। जैसे ही जूजी के दिल में पूजा का उदय हुआ, उसकी आंखों में रोशनी चमक उठी। आजकल गिने चुने लोग ही उसकी पूजा करवा पाते हैं।
फिर भी आज रात की हरकत के बाद धनुष के प्रति उसके मन में इस प्रकार की भावना थी। अद्भुत और वीर। धनुष का वर्णन करने के लिए इन शब्दों का प्रयोग बहुत कम था। जूजी ने एक गहरी सांस ली और मुस्कुराते हुए कहा, आप सभी ने बहुत अच्छा काम किया है। नतीजा मेरी उम्मीद से दस गुना बेहतर है। मैंने मूल रूप से सोचा था कि हमें गुआंगयांग प्रांत से पूरी तरह से हटना होगा। लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि धनुष के नेतृत्व में सिर्फ़ दो ऑपरेशनों से याओ और सन परिवारों को इतना बड़ा झटका लगेगा। तो धनुष, हमें आगे क्या करना चाहिए? हम कम लेटेंगे और शिकार करने जाएँगे, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं शांत रहना समझता हूँ, क्योंकि आज रात की लड़ाई वास्तव में बड़ी थी, जूजी हैरान थे और उन्होंने कहा, मुझे डर है कि गुआंगयांग प्रांत के शीर्ष नेता शांत नहीं बैठ पाएँगे, अगर हम आज रात फिर से दिखें तो वे हमें दबा देंगे। लेकिन शिकार से आपका क्या मतलब है? हत्या, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। अभिव्यक्ति में थोड़े बदलाव के साथ जूजी ने पूछा, निशाना कौन है? याओ और सन परिवार के लोग। याओ और सन परिवारों के लोगों की हत्या की सूची बनाने के लिए मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है जो गुआंगयांग आते हैं, धनुष ने सिर हिलाया और कहा, अगर हम गुआंगयांग में लड़ाई पहले खत्म करना चाहते हैं तो हमें दुश्मनों को मारना होगा और उनमें डर पैदा करना होगा। यह सही है। चूँकि वे इसे शुरू करते हैं तो हम उन्हें वापसी के तौर पर तगड़ा झटका देंगे। तांग वेई ने गंभीरता से सिर हिलाया, अब मैं वास्तव में उम्मीद कर रहा हूँ कि याओ परिवार बड़ी संख्या में पुरुषों को भेजेगा ताकि हम उनमें से अधिक को मार सकें। मुझे उम्मीद है कि हम इस तरह की स्थिति में पर्याप्त लाभ उठा सकते हैं और इस खेल को पहले खत्म कर सकते हैं। धनुष ने अपना सिर हिलाया और कहा, मेरा मानना है कि आप भी अच्छी तरह जानते हैं कि वर्तमान में हमारा टैंग परिवार किस तरह की स्थिति में है। अगर हमारा परिवार वास्तव में याओ परिवार के साथ सभी मर्यादा खो देता है तो मुझे डर है कि हमारे परिवार को भी भारी झटका लगेगा, भले ही हम उन्हें पूरी तरह से नष्ट कर दें। एक बार जब हम उस बिंदु पर पहुँच गए तो मुझे डर है कि देश के अन्य परिवार हमारा फ़ायदा उठाने का यह मौका नहीं चुकेंगे, है ना? तांग वेई एक पल के लिए चकित रह गए, क्योंकि उन्होंने बाद में चुपचाप सिर हिलाया, जैसे दादाजी ने कहा, हमारे परिवार को अब जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, वह समय है। जब तक हमें तीन से पाँच साल का समय दिया जाता है, उस समय तक याओ परिवार तो दूर हमारे परिवार को देश के शीर्ष परिवारों से डर भी नहीं लगेगा। यह सही है, हमें जो चाहिए वह बिल्कुल समय है, धनुष ने कहा। दरअसल हमारे और याओ परिवार के बीच का यह खेल केवल खुद को लाभ पहुंचाए बिना दूसरों को नुकसान पहुँचाने का मामला है। इसलिए जब हम शिकार करना शुरू करते हैं तो हमें न केवल अधिक से अधिक शत्रुओं को मारना चाहिए, बल्कि हमें लाभ भी प्राप्त करना चाहिए। इसके अलावा यही कारण भी था कि मैंने शुरुआत में गुलैंग को बुलाने का फैसला किया। लेकिन भाई वेई, आपको यहाँ रहना होगा और मेरे आदेशों की प्रतीक्षा करनी होगी। यह यह सुनकर टैंग वेई कुछ झिझक गई। टैंग वेई, चूँकि धनुष ने पहले ही ऐसा कहा है, तुम्हें उसकी बात सुननी होगी, जूजी ने कहा। मेरा मानना है कि आप जानते हैं कि वह क्या करने में सक्षम है।
उसे कुछ नहीं होगा। ठीक है। मैं यहीं रहूँगा और इस जगह की देखभाल करूँगा। तांग वेई ने बेबसी से सिर हिलाया। फिर मेरे बारे में क्या? जूजी ने मुस्कुराते हुए धनुष की ओर देखा और कहा, क्या मुझे यहाँ रहना जारी रखना चाहिए? या चाची जू, हालाँकि स्टारलाइट समूह मुख्यालय नष्ट हो गया है, कंपनी में अभी भी कई मुद्दे हैं, इसलिए आपका यहाँ रहना समस्याजनक है, धनुष ने कहा, इसलिए मेरा सुझाव है कि आप भी मेरे साथ फुकांग चलें। आप वहाँ के शाखा कार्यालय में कंपनी के मामलों के प्रबंधन की पूरी ज़िम्मेदारी लेंगे। हालाँकि चिंता न करें। मैं आपको आपके मौजूदा अंगरक्षकों से अलग रखने के लिए चार विशेषज्ञों को भेजूँगा। मेरा मानना है कि बड़े पैमाने पर चुपके से किए गए हमले में भी वे आपकी रक्षा कर सकते हैं। कि मेरे साथ ठीक है, जूजी ने मुस्कुराते हुए कहा। इसके तुरंत बाद धनुष ने हुआंग परिवार की बुद्धिमत्ता के आधार पर जूजी की सहायता से एक हिट लिस्ट तैयार की। याओ और सन परिवारों के लोगों के अलावा इस हत्या सूची में फुकांग के यांग परिवार के लोग भी शामिल थे। इसके अलावा धनुष ने गुआंगयांग प्रांत में हत्याओं को खत्म करने के बाद तुरंत फुकांग प्रांत में सफ़ाई शुरू करने का फैसला किया था। बीजिंग तांग परिवार के पूर्वजों के घर में दो भाई तांग गोशेंग और तांग गोशो कुछ मुद्दों पर चर्चा कर रहे थे, जबकि तांग मिन बगल में चाय परोस रहा था और बीच बीच में बातचीत में कुछ शब्द जोड़ रहा था। अंगूठी अंगूठी अंगूठी। तनी हुई भौहों के साथ तांग गोशेंग का दिमाग तुरंत गुआंगयांग प्रांत की समस्या पर चला गया। लगभग बिना किसी हिचकिचाहट के उसने मोबाइल पकड़ लिया और यह देखकर तुरंत उत्तर बटन दबा दिया कि यह धनुष का फोन था। धनुष, तुम इतनी रात को आराम क्यों नहीं कर रहे हो? मेरे पास आपको बताने के लिए कुछ चीजें हैं, धनुष ने कहा। क्या हुआ? गुआंगयांग में कुछ हुआ है? तांग गोशेंग से पूछा। दो घंटे पहले मैं अपने लोगों को गुआंगयांग में याओ और सन परिवारों के उद्योगों पर हमला करने के साथ साथ उनके सैन्य बलों पर हमला करने के लिए लाया था। इस प्रकार अब तक हमने गुआंगयांग में उनकी लगभग एक तिहाई सेना को नष्ट कर दिया है। क्या? तांग गोशेंग अचानक खड़ा हो गया, उसकी आँखों से अविश्वास फूट पड़ा। चौंका देने वाला, बस बहुत चौंकाने वाला। उसे अपने कानों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। यह ज्ञात होना चाहिए कि भले ही गुआंगयांग में याओ परिवार की सेना बड़ी नहीं थी, लेकिन सूर्य परिवार वहां का स्थानीय अत्याचारी था। एक ही समय में उनकी एक तिहाई सेना को नष्ट करने के लिए कितने जनशक्ति की आवश्यकता होगी? तांग गोशेंग के होंठ कांपने लगे और उसने लड़खड़ाती आवाज में पूछा, एक सधनुष, तुमने यह कैसे किया? हमारा तांग परिवार हुआंग परिवार की खुफिया जानकारी से समर्थित था। मैंने अपने कुछ आदमियों को भी बुलाया। इस प्रकार हमने दुश्मन के छह अलग अलग स्थानों पर हमला किया। क्या उन्होंने हमारे टैंक के स्टारलाइट ग्रुप मुख्यालय को नहीं जला दिया? इसलिए मैंने यहाँ याओ और सन फैमिली के कंपनी समूह मुख्यालय दोनों को जला दिया। हालाँकि निश्चिंत रहें, यह सफाई से किया गया था। भले ही उन्हें पता हो कि यह हमारा काम था, वे सबूत के किसी भी टुकड़े को खोजने में सक्षम नहीं होंगे। महान, यह बहुत अच्छा किया है। चूँकि आपके पास ग्वांगयांग में हमारे तांग परिवार का पूर्ण अधिकार है और मुझे अभी अभी खबर मिली है, मुझे लगता है कि याओस के पुराने धुंधलेपन को भी अब खबर मिलनी चाहिए। हाँ हाँ हाँ, मैं खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। दादाजी, जूजी यहाँ कार्रवाई के विवरण के साथ एक रिपोर्ट संकलित करेगी और वह इसे आपको मेल द्वारा भेज देगी।
खैर, मुझे अब फोन रखना होगा। इंतजार तांग गोशेंग ने जल्दी से पुकारा। क्या आपके पास कहने के लिए कुछ और है? धनुष ने पूछा। धनुष, भले ही आज रात आपने एक उल्लेखनीय जीत हासिल की है, लेकिन आपको दुश्मन को कम नहीं आंकना चाहिए। अगर कुछ गलत होता है तो आपको और लिटिल वेई को तुरंत पीछे हटना चाहिए। यह ठीक है अगर आपको गुआंगयांग और फुकांग को छोड़ना पड़े, तांग गोशेंग ने कहा। मैं समझता हूं, धनुष ने कहा। तांग गोशेंग ने एक पल के लिए सोचा और फिर बोला, फिर आपकी अगली योजनाएं क्या हैं? मैंने हत्या के लक्ष्यों की एक सूची बनाई, धनुष ने कहा। लक्ष्यों का एक बहुत छोटा हिस्सा गुआंगयांग में याओ और सन परिवार के लोग हैं, जिनमें से अधिकांश फुकांग में हैं। दो दिनों के बाद मैं फुकांग प्रांत के लिए वहां के याओ, सुन और यांग परिवारों के साथ संघर्ष करने के लिए रवाना हो जाऊंगा। फुकंग में हुआंग परिवार के बारे में क्या? क्या वे मदद करने जा रहे हैं? तांग गोशेंग से पूछा। नहीं, मैं नहीं चाहता कि हुआंग परिवार इसमें शामिल हो जब तक कि अंतिम उपाय न हो, धनुष ने कहा। लेकिन अगर मैं इसे कंधा नहीं दे सकता तो हुआंग परिवार हमारी मदद करने के लिए अपना सब कुछ झोंक देगा। क्या यह सच है? तांग गोशेंग हैरान था। वे हमारी मदद करने के लिए अपना सब कुछ दे देंगे। यह कैसे संभव हो सकता है? दादाजी, मैं इस समय आपको कुछ बातें नहीं बता सकता, धनुष ने कहा। मुझे विश्वास है कि समय आने पर आप इसके बारे में जानेंगे। ठीक है, मैं देखता हूं, तांग गोशेंग ने कहा। फोन कॉल समाप्त होने के बाद तांग मिन ने जल्दी से पूछा, पिताजी, गुआंगयांग में क्या हुआ? तुम्हारा मुंह थोड़े टेढ़ा है। अपने चेहरे पर खुशी के साथ तांग गोशेंग ने मुस्कुराते हुए कहा, रुको, जब तक आप इसे सुने तब तक प्रतीक्षा करें। आ, धनुष टैंग परिवार की संतान के रूप में वास्तव में योग्य है। शानदार, अद्भुत। टैंग गोशो और टैंग मिन ने एक दूसरे की ओर देखा। पहले वाले ने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा, सबसे बड़े भाई, हमें अनुमान मत लगाओ, है ना? आखिरकार वहां क्या हुआ? कान से कान मिलाते हुए तांग गोशेंग ने कहा, बस आज रात धनुष ने अपनी सेना को गुआंगयांग में याओ और सन परिवारों की एक तिहाई सेना को खत्म करने के लिए लाया। क्या? आकाश? तांग गोशो और तांग मिन अचानक अपने चेहरे पर अविश्वसनीय भावों के साथ खड़े हो गए। वे बिना पलक झपकाए तांग गोशेंग को घूरते रहे। मैंने तुमसे झूठ नहीं बोला। धनुष ने खुद मुझे फोन किया और मुझे विश्वास है कि वह मुझसे झूठ नहीं बोलेंगे, तांग गोशेंग ने मुस्कुराते हुए कहा। सबसे बड़े भाई, अगर धनुष ने जो कहा वह वास्तव में सच है तो ग्वांगया में हमारे तांग परिवार को स्थिति पर ऊपरी हाथ माना जा सकता है, तांग गोशु उत्साहित था। हम यह भी जानते हैं कि याओ और सन परिवारों की साजिशों को मूल रूप से कई वर्षों के लिए तैयार किया गया था। वहां पर उनका अधिकार हमसे कम से कम दोगुना है। यह सोचने के लिए कि उन्हें अब इतना बड़ा नुकसान हुआ है। मुझे डर है कि याओस के पुराने वृद्ध को अब तक मौत के घाट उतार दिया जाना चाहिए। यह सही है, तांग गोशेंग ने सिर हिलाया और मुस्कुराते हुए कहा, भले ही हमें गुआंगयांग को पूरी तरह से त्यागना पड़े, यह नुकसान के लायक है क्योंकि याओ और सूर्य परिवारों को इतना भारी झटका लगा है।
बीजिंग याओ परिवार निवास पर कई कुत्तों के भौंकने की आवाजें कभी कभी सुनसान आंगन में सुनाई देती थीं। मुख्य घर के अंदर चीजों के गिरने की आवाज विशेष रूप से तेज थी। याओ किंगजुन के चेहरे पर गुस्सा आ गया। उसके सामने तीन पुरुष और दो महिलाएं थीं जो मौन में खड़े होने के समान ही क्रोधित दिख रहे थे। पिताजी, हमारे नुकसान के आंकड़े सामने आ गए हैं, याओ चेंगकिंग ने अपने हाथों में दस्तावेजों के मोटे ढेर के साथ कमरे में घुसने के बाद कहा। दस्तावेजों के उस ढेर को पकड़ते हुए याओ किंगजुन ने फिर जल्दी से उन्हें पढ़ा। उसका रंग जितना अधिक समय तक पढ़ा जाता था, उतना ही बदसूरत होता जा रहा था। जब उन्होंने अंतिम पृष्ठ पढ़ना समाप्त किया तो उन्होंने जमकर दस्तावेजों के ढेर को मेज पर गिरा दिया और गुस्से से दहाड़ते हुए कहा, क्या सिन्हुआ ने तांग परिवार की किसी भी हरकत का पता नहीं लगाया? वह शापित सूर्य परिवार, क्या वे गुआंगयांग के स्थानीय सांप नहीं हैं? उनके मजबूत खुफिया नेटवर्क को देखते हुए वे किसी निशान के बारे में कैसे नहीं जान सकते हैं? याओ चेंगक्विंग ने एक कुटिल मुस्कान बिखेरी और कहा, गुआंगयांग प्रांत में तांग परिवार की सेना बिना किसी निशान के गायब हो गई। सिन्हुआ ने सोचा कि वे छिप गए हैं और अस्थायी रूप से कोई चाल नहीं चलेंगे। किसने सोचा होगा? उसने सोचा। उसका शत्रु को कम आंकना इसलिए है क्योंकि वह बहुत अहंकारी है। याओ किंगजुन ने गुस्से में कहा, इससे पहले हमने तांग और बाई परिवारों का दृढ़ता से दमन किया था और उनकी सेना को नष्ट कर दिया था। फिर भी नुकसान आज रात जितना बुरा नहीं था। क्या तांग युनपेंग ने गुआंगयांग को नहीं छोड़ा था? आज रात ऑपरेशन का नेतृत्व कौन कर रहा था? हमने अभी तक इसकी जांच नहीं की है। याओ चेंगकिंग ने अपना सिर हिलाया। टकराना। याओ किंगजुन ने मेज पर सब कुछ तोड़ दिया और गुस्से से दहाड़ा, तुमने इसकी जांच नहीं की। दुश्मन ने हमें ऐसी हालत में पहुंचा दिया है, फिर भी आपने हमारे दुश्मन की पहचान तक नहीं की। याओ चेंगक्विंग और अन्य लोगों ने बिना कुछ बोले अपना सिर नीचे कर लिया और ऐसे माहौल में बहुत अधिक सांस लेने की हिम्मत नहीं की। शर्मनाक। वे बहुत लज्जित हुए। काफी देर के बाद तभी याओ किंगजुन ने कुछ गहरी सांसें लीं और बोले, लियांग टेंग को कुछ आदमियों को वहां ले जाने के लिए बुलाओ। सिन्हुआ से कहो कि अगर वह कोई प्रगति नहीं करता है तो वहां से निकल जाओ और खुद को और बदनाम करना बंद करो। लियांग टेंग, याओ चेंगकिंग और कई अन्य लोगों के चेहरे के भाव बदल गए। पिताजी, लियांग टेंग हमारे परिवार के सबसे मजबूत गुप्त विशेषज्ञ हैं। याओ चेंगक्विंग हिचकिचाया, अगर हम उसे ग्वांगयांग प्रांत भेजते हैं तो क्या यह एक बड़े मुद्दे को हल्के में लेने जैसा नहीं है? इसके अलावा वह वर्तमान में बीजिंग में टैंग परिवार से बचाव के लिए हमारे लोगों का नेतृत्व कर रहा है। अगर वह चले गए और टैंग परिवार, वैसे भी टैंग क्या करेंगे? याओ किंगजुन ने उसे रोकने के लिए अपना हाथ हिलाया और ठंडेपन से कहा, वे अब कागजी शेर के अलावा और कुछ नहीं हैं। वे उन छोटे परिवारों को डराने में सक्षम हो सकते हैं, लेकिन क्या वे इतनी बेशर्मी से हमारे याओ परिवार पर हमला करने की हिम्मत करेंगे? हम ऐसा नहीं है कि मैं उन्हें नीचे देख रहा हूं, लेकिन वे अधिक साहस होने पर भी हम पर हमला करने की हिम्मत नहीं करेंगे। एक पल के लिए चुप रहे, तभी याओ चेंगकिंग ने धीरे से सिर हिलाया, ठीक है।
मैं लियांग टेंग को आज रात सुरक्षा कार्य दूसरों को सौंपने के लिए सूचित करूँगा और फिर कल सुबह यहाँ पहुँचने के लिए। शंघाई हवाई अड्डा। कैजुअल वेयर पहने हुए कांगजिया ने मैग्निफिसेंट टैंक कॉर्प के कई कर्मचारियों को एग्जिट गेट से बाहर जाने के लिए प्रेरित किया। एक दुबले पतले कद का सुकवान, जो बहुत बुद्धिमान लग रहा था, उसने अपने हाथ में एक कॉम्बिनेशन लॉक ब्लैक ब्रीफकेस कसकर पकड़ा हुआ था। यह सही नहीं है, कई बार इधर उधर देखने पर सुकवान ने कांगजिया से उसकी तरफ़ शिकायत की। बिग बॉस तांग हमें लेने भी नहीं आए। उसकी ओर देखते हुए कांगजिया ने एक हल्की सी मुस्कान दी और कहा, शुरू करने के लिए आने से पहले हमने उससे संपर्क नहीं किया। चल दर, मैंने कपूर होटल में कमरे बुक कर लिए हैं, तो चलो आज रात अच्छा आराम करते हैं। हम कल वाइन चखने के सम्मेलन में भाग लेंगे। मैंने अपनी जगह पाने के लिए काफी मेहनत की है, इसलिए मैं कोई गलती नहीं होने दूँगा। निश्चिंत रहें चीफ कांग, सन क्वान ने मुस्कुराते हुए कहा। कांग जिया ने थोड़ा सिर हिलाया। समूह ने एक टैक्सी ली और फिर पांच सितारा कपूर होटल पहुंचे। खुद को व्यवस्थित करने के बाद कांगजिया ने स्नान किया और धनुष का सेल नंबर डायल करने से पहले अपने कपड़े एक सुंदर पोशाक में बदल दिए। आप शंघाई कांगजिया में आ गए हैं। कॉल कनेक्ट होने के बाद धनुष की आवाज मोबाइल से ट्रांसमिट हुई। हाँ, हम पहले ही होटल में आ चुके हैं। वैसे भी तुम कहाँ हो? क्या अब आप खाली हैं? मैं तुम्हें देखना चाहता हूं, कांगजिया ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं इस समय गुआंगयांग में हूं। मुझे यहां एक महत्वपूर्ण मामला निपटाना है। धनुष ने कहा, मैं इसे खत्म करके वापस जाऊंगा। गुआंगयांग? कांगजिया के चेहरे पर निराशा के भाव दिखाई दिए। एक पल के लिए झिझकने के बाद उसने फिर पूछा, बॉस, आप गुआंगयांग में क्या कर रहे हैं? वाइन चखने सम्मेलन कल आयोजित किया जाएगा। क्या आप इसमें शामिल हो सकते हैं? मुझे डर नहीं लग रहा है, धनुष ने कहा। यहाँ के मामलों को निपटाने से मुझे बिल्कुल भी फुर्सत नहीं मिलेगी। फिर आपका स्कूल? कांगजिया ने कहा। मैंने इसे ठीक से व्यवस्थित किया है, इसलिए मुझे सैन्य प्रशिक्षण में भाग लेने की आवश्यकता नहीं है। धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा, नया कार्यकाल 20 तारीख से शुरू हो जाना चाहिए। अगर मैं कक्षा शुरू होने से पहले वापस चला जाऊं तो अच्छा है। इस प्रकार वाइन चखने के सम्मेलन के मामले की देखरेख के लिए मुझे आप पर निर्भर रहना होगा। चिंता मत करो, मैं इसे अच्छे से मैनेज कर लूंगा, कांगजिया ने मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। ठीक है, यह सब कुछ हो जाएगा, धनुष ने कहा। कांगजिया ने फोन रख दिया और अपने द्वारा उठाए गए हैंडबैग को नीचे रख दिया। उसके बाद वह शंघाई के रात के दृश्य को देखने के लिए खिड़की की ओर चली गई क्योंकि उसके दिल के अंदर नुकसान की भावना तेज हो गई थी। उसने इस बार शंघाई के लिए रवाना होने और वाइन चखने के सम्मेलन में व्यक्तिगत रूप से भाग लेने के लिए बहुत काम किया था। लेकिन मुख्य कारण था वास्तव में क्योंकि धनुष यहाँ था। वह थोड़ी देर उसके साथ रहने के लिए सम्मेलन का लाभ उठाना चाहती थी। लेकिन फिर वह गुआंगयांग क्यों गया? अपना सिर हिलाते हुए और चुपके से अंदर आहें भरते हुए कंगजिया ने महसूस किया कि धनुष इतना व्यस्त हो गया था कि वह अक्सर उसे लंबे समय तक नहीं देख पाती थी। गुआंगयांग प्रांत। धनुष ने फोन रख दिया और एक मजबूर कर्कश मुस्कान बिखेर दी। वह कैसे नहीं समझ सका कि कांग जिया के दिमाग में क्या था। यदि यह तांग परिवार के मामले के कारण नहीं होता तो उसे कांग जिया से मिलना पड़ता और आधी रात को नाश्ता करना पड़ता। व्यंजनों और सुंदरता के साथ इस तरह के प्यारे दृश्य में एक सुंदर दिन होना निश्चित रूप से यहाँ गुआंगयांग में दुश्मन पर योजना बनाने के लिए मेरे दिमाग को रैक करने से कहीं बेहतर है। अपना सिर हिलाते हुए धनुष के दिल में याओ और सूर्य परिवारों के प्रति गुस्सा बढ़ गया। फिर वह एक पल की खामोशी के बाद कमरे से बाहर निकला और चिल्लाया, गुलैंग, अब मुझसे मिलने आओ। शू। जैसे ही गुलैंग साफ सुथरे कपड़ों में दिखाई दिया, दूसरे कमरे से एक सिलहूट निकला। उसने फिर सम्मानपूर्वक कहा, बॉस, क्या आपके पास मेरे लिए आदेश हैं? धनुष ने कहा, मेरा मूड खराब है और मुझे नींद नहीं आ रही है। बाहर जाना चाहते हो और मेरे साथ कुछ शिकार करना चाहते हो? गुलैंग की आंखें चमक उठीं। उन्होंने बिना किसी हिचकिचाहट के सिर हिलाया और कहा, मैं बिल्कुल आपके आदेश का पालन करूंगा, बॉस। इतना गंभीर मत बनो। धनुष ने अपना हाथ हिलाया और कहा, चलो चलें। यहां निष्क्रिय रहने का अर्थ है कि हम कुछ नहीं कर रहे हैं। चलिए याओ और सन परिवारों को एक और डरा देते हैं। ओह सही, ली जियाओजी को भी कॉल करें, उसे हमारा ड्राइवर बनने दो। हाँ, गुलैंग ने उत्तर दिया और तुरंत अगले दरवाजे की ओर चल दिया। बॉस, मैं अभी कार लाता हूँ। गुलैंग के दरवाजे के पास आने का इंतजार किए बिना ली जियाओजी ने जल्दी से दरवाजा खोला और बाहर निकले और कान से कान लगाकर मुस्कराए। उसने गुलैंग के पते की नकल की। कुछ मिनट बाद एक एसयूवी फैक्ट्री के सामने के गेट से निकली। गाड़ी चलाते समय ली जियाओजी ने अपने चेहरे पर मुस्कान के साथ पूछा, बॉस, हम कहाँ शिकार करने जा रहे हैं? सूर्य परिवार के प्रमुख धनुष ने कहा। चीख। ब्रेक लगाते हुए ली जियाओजी चकित रह गए और उन्होंने पुकारा, बी बॉस डब्ल्यू, हम हम सूर्य परिवार का शिकार करने जाएंगे? क्या तुम मेरे साथ मजाक नहीं कर रहे हो? क्या मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं आपके साथ मजाक कर रहा हूं? धनुष ने शांति से उत्तर दिया। नहीं, ऐसा नहीं लगता कि आप मजाक कर रहे हैं, ली जियाओजी ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन फिर भी हम में से केवल तीन हैं। अगर हमें सन परिवार के मुख्य आधार में सेंध लगानी है तो हम हम बस मौत को दावत दे रहे हैं। मौत की परवाह किए बिना या नहीं, हम वहां पहुंचने के बाद जानेंगे, धनुष ने उदासीनता से कहा, अब और फालतू बात नहीं। आपको पता होना चाहिए कि सूर्य परिवार का मुख्य आधार कहाँ स्थित है, नहीं। बस वहां चलाओ। यह एक पल के लिए झिझकने के बावजूद ली जियाओजी फिर भी ईमानदारी से आगे बढ़े। वह हमेशा सोचता था कि धनुष परिपक्व, स्थिर और साधन संपन्न था, टैंग परिवार का एक बहुत ही उत्कृष्ट वंशज। इसलिए उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि धनुष पल पल की योजना तैयार करेगा और अप्रत्याशित रूप से इस तरह के पागल तरीके से उसे अंजाम देगा। सूर्य परिवार को उनके मुख्य आधार में शिकार करना, ये कोई मजाक नहीं था। सन फैमिली की जागीर बहुत बड़ी थी और उनकी एक तिहाई सेना ने इसकी रक्षा की। तीन सौ लोगों के लिए सूर्य परिवार की जागीर को बर्बाद करना लगभग असंभव था, उन तीनों को तो छोड़ ही दें।
ली जियाओजी ने चुपके से आह भरी और गुलैंग पर एक नज़र डाली। हालाँकि वह अंदर ही अंदर कांप गया, क्योंकि उसने पाया कि न केवल उस आदमी ने जरा सा भी डर नहीं दिखाया, बल्कि उसकी आँखों में भी चमक आ गई, वह अत्यधिक उत्साही दिख रहा था। विचित्र बॉस सन की है और उसके आदमी भी। अंदर कराहते हुए ली जियाओजी केवल कार चलाने पर ध्यान केंद्रित कर सकता था। Guan city, Sun family manor में। एक उत्कृष्ट भौगोलिक स्थान पर सुंदर परिवेश के साथ एक शरद ऋतु के पानी की झील के किनारे पर सूर्य परिवार की जागीर निवास करती है। सामने झील और पीछे एक पहाड़ी के साथ, यह पहाड़ी के तल पर और एक धारा के बगल में स्थित था। चारों ओर हर तरह के फूल और शानदार हरियाली थी, रात भी अपनी सुंदरता को छुपा नहीं पा रही थी। सन फैमिली मैनर से कुछ किलोमीटर की दूरी पर एक सड़क कांटा था, क्योंकि ली जियाओजी ने सड़क के किनारे कार खड़ी की थी। बॉस, तुम सच में नहीं चाहते कि मैं तुम्हारे साथ जाऊँ? केवल गुलैंग और मैं अंदर घुसेंगे, धनुष ने सिर हिलाया और कहा, गाड़ी यहाँ से थोड़ी दूर चलाओ ताकि सन फैमिली के आदमी उसे ढूंढ न पाएँ। ठीक है। लेकिन बॉस, कृपया अपनी सुरक्षा पर ध्यान दें, ली जियाओजी ने कहा। प्रतिक्रिया के रूप में ओके इशारा देते हुए धनुष और गुलैंग चुपचाप रात के मंद प्रकाश की आड़ में सूर्य परिवार के मनोर के पास पहुँचे। इसके बाद धनुष ने आसपास के क्षेत्र के चारों ओर दो से तीन सौ मीटर के दायरे को कवर करने के लिए अपनी आध्यात्मिक भावना को जारी किया। इसके साथ वह स्पष्ट रूप से निरीक्षण कर सकता था कि क्या परेशानी का मामूली संकेत दिखाई देता है। गुलैंग, क्या तुम भी यानर द्वारा पाले गए थे? जैसे ही वे सन फैमिली मैनर के आँगन की दीवार के बाहर पहुँचे, दोनों सीधे दीवार पर नहीं कूदे, बल्कि दीवार के नीचे झुक गए और फुसफुसाए। हाँ, गुलैंग ने कहा। जहाँ तक मुझे पता है, यानर ने कुल छह लोगों को अपना उपनाम दिया है। सियाओ सुए के अलावा आप पहले व्यक्ति हैं जिनसे मैं गु सरनेम के साथ मिलता हूँ। तुम्हारी सूरत को देखते हुए तुम्हारी उम्र तीस से कम होनी चाहिए, है ना? उनतीस, गुलैंग ने कहा। धनुष ने सिर हिलाया। इतने छोटे इंटरचेंज ने उन्हें थोड़ा असहाय बना दिया। उन्होंने अपनी आध्यात्मिक भावना के अवलोकन के साथ दीवार से गुजरते हुए दस आदमियों का एक गश्ती पाया। इस प्रकार वह फुसफुसाहटों के बावजूद गुलैंग के साथ समय और गपशप करना चाहता था। फिर भी उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि उनका स्वभाव अप्रत्याशित रूप से उनके उपनाम के अनुरूप था, एकांत और असामाजिक। कई मिनट बाद गश्त ने धनुष की आध्यात्मिक भावना के दायरे को छोड़ दिया। उसने फिर दीवार पर लगे पावर ग्रिड की ओर इशारा किया और फुसफुसाया, मैं तुम्हें वहाँ ऊपर फेंक दूँगा। यह थोड़ा ऊँचा है, इसलिए आपको अपने लैंडिंग स्थान को चुनने में सावधानी बरतनी होगी और जमीन पर नहीं गिरना होगा। पास की तीन या चार मीटर ऊँची आँगन की दीवार और दीवार से लगभग एक मीटर दूर पावर ग्रिड को देखते हुए गुलैंग ने सिर हिलाया और कहा, चार से पांच मीटर की ऊंचाई मेरे लिए कोई समस्या नहीं है। मैं एक बार तीसरी मंजिल से कूद गया था और सुरक्षित और स्वस्थ था। तीसरी मंजिल से कूदे। धनुष एक अजीब भाव से उसकी ओर देखे बिना नहीं रह सका, भीतर प्रशंसा उभर रही थी। यहाँ तक कि अगर वह बिना सावधानी के तीसरी मंजिल से कूद जाता तो शायद वह घायल हो जाता।
अब धनुष ने धीमी आवाज में चिल्लाया और उसने गुलैंग की कमर पकड़ ली और जोर से उसे ऊपर फेंक दिया। बाद में गिरने की हल्की आवाज सुनाई दी। अपनी आध्यात्मिक समझ के माध्यम से उन्होंने गुलैंग को देखा जब उन्होंने उत्तोलन बल उधार लिया और पास के जंगल में एक फुर्तीली चीते की बिल्ली की तरह चले गए और तुरंत आंतरिक रूप से प्रशंसा की। अगले ही पल पंजों के बल दीवार पर पांव रखते हुए धनुष का शरीर ऊपर की ओर धंसा और उसकी उंगलियां दीवार के नीचे लगे बिजली के ग्रिड को पकड़ लिया। अपनी उंगलियों के बल से उसने अपने शरीर को हवा में ऊपर उठाया और फिर अपने पैर के अंगूठे को उस स्थान पर ले गया जहां उसकी उंगली अभी अभी पकड़ी गई थी। हालांकि यह केवल एक हल्का सा स्पर्श था, इस मामूली सी ताकत ने उसके शरीर को एक मीटर से अधिक ऊंचा खींच लिया क्योंकि वह आसानी से मनोर के आंगन में प्रवेश कर गया। धनुष की चाल चलती बादलों और बहते पानी की तरह चिकनी थी। जैसे ही उसके पैर जमीन पर पड़े, वह चीते की तरह झाड़ियों में घुस गया। थोड़े प्रयास से वह पलक झपकते ही जंगल में भाग गया। सूर्य परिवार बहुत सतर्क है। अपनी सुरक्षा पर ध्यान दें। दूर से टिमटिमाती रोशनी को देखते हुए जो करीब आ रही थी, धनुष फुसफुसाया। रोजर that boss, गुलैंग ने कहा। अपनी आध्यात्मिक भावना से आच्छादित कई उद्यान घरों की ओर इशारा करते हुए धनुष ने फुसफुसाते हुए कहा, आज हमारी योजना जल्दबाजी में है, इसलिए हमें न तो इस जगह की स्थिति का पता है और न ही उनके सशस्त्र बलों का। इसलिए हम सूची में नामों को हिट करेंगे, अन्य वैकल्पिक हैं। जहां तक संभव हो, अगर बुजुर्ग, बच्चे या महिलाएं विरोध न करें तो उन्हें मत मारो। समझा? गुलैंग की आंखों में एक असामान्य चमक दिखाई दी और उसने चुपचाप सिर हिलाया। जब गली के अंत में गश्ती दल की फ्लैशलाइट गायब हो गई तो धनुष ने कई निगरानी कैमरों के मृत कोण से गुलैंग का नेतृत्व किया। वे चुपचाप पास के गार्डन हाउस के पास पहुंचे। धनुष ने अपनी आध्यात्मिक सूझबूझ से घर के अंदर की स्थिति को देखा। एक महिला और दो बच्चों के अलावा स्टडी रूम में बैठा एक अधेड़ उम्र का शख्स भी पिस्टल से बजा रहा था। ली यी, सन परिवार के दामाद, एक चतुर दिमाग और बहुत सारे योगदान के साथ एक विशेषज्ञ सेनानी। आदमी के रूप को स्पष्ट रूप से देखने के बाद धनुष के दिमाग में जांच के आंकड़े उभरे। जानकारी में उस अधेड़ उम्र के शख्स की फोटो भी शामिल थी। अध्ययन कक्ष के अंदर ली यी की आंखों में एक मुस्कान का भाव उभर आया जब उसने अपनी पिस्तौल से हाथापाई की। वह इस समय किसी चीज के बारे में गहराई से सोच रहा था। वह आदमी सन फीलोंग मर चुका है। सूर्य परिवार का नियंत्रण बहुत कम हो जाएगा और उपलब्ध जनशक्ति भी कम हो जाएगी। तो क्या मैं और व्यवसायों का प्रभारी नहीं बन पाऊंगा? हम परिवार के बाहर किसी का दिल अलग होगा। तो क्या हुआ अगर मेरे पास सूर्य परिवार का खून नहीं है? आप जितने अधिक मरेंगे, मुझे उतना ही बड़ा अधिकार मिल सकता है। उस समय यदि आप मुझे अंदर नहीं लेना चाहते तो भी आप किसी और को नहीं खोज पाएंगे। जैसे ही उसने पिस्तौल नीचे रखी, यी ही अपनी खिड़की के बाहर झिलमिलाती परछाइयों से अनजान थे। उसने एक नंबर डायल करने के लिए अपना हाथ बढ़ाया और गहरे स्वर में कहा, बिग बाओ, हमारे लोगों पर अच्छा नियंत्रण रखें क्योंकि सन परिवार को अभी तक आपके अस्तित्व के बारे में पता नहीं है। वे अब याओ परिवार के सिर्फ एक दौड़ते हुए कुत्ते हैं और वे तांग परिवार के साथ जीवन मौत के संघर्ष में हैं।
जितना अधिक सूर्य परिवार के लोग मरेंगे, उतना ही अधिक अधिकार और धन हम उनसे बाद में प्राप्त कर सकते हैं। हमारी सेना की रक्षा करो। हमें मौका नहीं चूकना चाहिए, भविष्य में अवसर मिलना चाहिए। उसकी नकल करें। ली ने फोन रख दिया और पिस्तौल फिर से पकड़ ली। खिड़की के बाहर धनुष स्पष्ट रूप से ली के शब्दों को सुन सकता था और उसकी आंखों में एक असामान्य चमक चमक उठी। उसने आदमी को डराने के लिए कुछ नहीं किया और चुपचाप चला गया। गुलैन के साथ जुड़ने के बाद एक अंधेरे कोने में धनुष थोड़ा मुस्कुराया और उसने धीमी आवाज में कहा, यह बहुत दिलचस्प है। सन फैमिली में कुछ लोग जो एक ही सरनेम के नहीं हैं, उनका दिमाग अलग लगता है। हम उसे रखेंगे, मैं भविष्य में उसके बहुत काम आऊंगा। इस बात से अनभिज्ञ की धनुष का इससे क्या मतलब है, गुलैन ने अभी भी आज्ञाकारी ढंग से सिर हिलाया और कहा, फिर क्या हम कहीं और चले जाएं? हाँ, धनुष ने जवाब दिया और धीरे धीरे फड़फड़ाते हुए पास के गार्डन हाउस की ओर बढ़ा। अंधेरे में धनुष और गुलैन बगीचे के घर में घुस गए। लगभग बिना किसी शक्ति का अपव्यय किए वे दूसरी मंजिल के शयन कक्ष में पहुंचे। इस समय अंदर एक महिला और एक पुरुष सो रहे थे। धनुष ने उस व्यक्ति की पहचान सूर्य परिवार की एक शाखा के रूप में की थी। बम कश। जैसे ही गुलैन ने महिला को मारा और उसे बेहोश कर दिया, धनुष के हाथ में मित्सुबिशी सेना के चाकू ने आदमी का गला काट दिया, सीधे उसकी जान ले ली। अगली इमारत। दोनों नहीं रुके और बिना किसी निशान के गायब हो गए। वे जल्द ही एक और गार्डन हाउस में दिखाई दिए। अपनी स्पष्ट धारणा के साथ धनुष ने आसानी से प्रत्येक बगीचे के घर में स्थिति का अवलोकन किया और दुश्मन की स्थिति का तुरंत पता लगाने में सक्षम हो गए। हालांकि गुलैन के पास धनुष की धोखा देने की क्षमता नहीं थी, लेकिन वह कई लड़ाइयों से गुजर चुका था और हत्याओं में बहुत अनुभवी था। इसलिए अपनी टीम वर्क के साथ वे पहले से ही छह बगीचे घरों को साफ कर चुके थे, या तो आश्चर्यजनक या अंदर के लोगों को मार डाला। अब तक उनके हाथों मरने वालों की संख्या कुल आठ हो गई थी। सन फैमिली मैनर में एक और गार्डन हाउस के अंदर सन फेवू ने अभी तक आराम नहीं किया था। उसके सामने खड़े दो बड़े दबंग लोग आज रात के नुकसान की रिपोर्ट कर रहे थे, जब वे चर्चा कर रहे थे कि आज रात के मुद्दों को कैसे हल किया जाए। वह तीसरा बेटा था, सन परिवार के मुखिया, सन फेली का एक छोटा भाई और पूर्ण अधिकार वाला व्यक्ति था। इसके अलावा वह अकेले सूर्य परिवार के सशस्त्र बलों के एक तिहाई और उनके धन का लगभग दसवां हिस्सा नियंत्रित करता था। यह कहा जा सकता है कि उसे खोना अपनी एक अंगुली खोने के समान था। एक कियांग मेरे दूसरे भाई को मार दिया गया है, इसलिए मैं आपको उसके द्वारा प्रबंधित परिवार के सभी व्यवसायों को नियंत्रित करने के लिए एक तदर्थ अधिकार दूंगा। मैंने बड़े भाई से इस बारे में बात कर ली है और उन्होंने पहले ही अपनी स्वीकृति दे दी है। याद रख, मैं तेरे पास बीस विशेषज्ञ भेजूंगा और तुझे उन्हें आज्ञा देने का पूरा अधिकार है। एक बार मिल जाने पर दुश्मनों को मारने में संकोच न करें। जैसा कि उसने पूरी गंभीरता के साथ कहा, सुन फीवू की दृष्टि एक लंबे हट्टे कट्टे आदमी पर पड़ी। निश्चित होना, मैं उन टैन परिवार के कुत्तों को गोली मार दूंगा और सुनिश्चित करूंगा कि वे बहुत मरें। कश। एक मित्सुबिशी सेना के चाकू ने उसके दिल को पीछे से बुरी तरह से काट दिया क्योंकि पतली उंगलियां उसके मुंह को ढक देती थीं।
दरवाजे की दिशा से खंजर पकड़े हुए एक आकृति बिजली की तरह धराशायी हो गई। थोड़ी ही देर में वह आकृति दूसरे हट्टे कट्टे आदमी की तरफ़ दौड़ी और खंजर ने उस आदमी की गर्दन काट दी। आखिर आप हैं कौन? अपनी अभिव्यक्ति में भारी बदलाव के साथ सन फेवू ने दराज खोलने के लिए बहुत तेज़ी से प्रतिक्रिया की और अंदर से एक पिस्तौल पकड़ ली, थूथन को गुल्लैन की ओर लक्षित किया, जो उसकी ओर दौड़ रहा था। हालाँकि धनुष, जो सबसे पहले अंदर घुसा था, पहले ही किनारे की ओर चला गया था और सुन फेवू के हाथ को काटने के लिए अपने चाकू को काट दिया, जिसमें पिस्तौल थी। चुप रहें। धनुष ने सन फेवू की गर्दन पकड़ ली और मित्सुबिशी सेना के चाकू को उसकी गर्दन पर दबाते हुए उसका मुँह ढक दिया। दर्द ने सुनफेवू का चेहरा लाल कर दिया और उसका शरीर ऐंठ गया। जरा सी आवाज़ करने की भी उसमें ताकत नहीं थी। वह केवल यह देख सकता था कि उसके भरोसेमंद विश्वासपात्र उसके सामने मारे गए क्योंकि वे अपने ही खून के पूल में गिर गए थे। उसका हृदय बर्फ़ की तरह बदल गया। धनुष ने मुस्कुराते हुए हल्के से कहा, ठीक है, जीवन हमेशा सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, चाहे आपके पास कितनी भी दौलत क्यों न हो। एक बार जब आप मर जाते हैं, हालाँकि ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे आप अपने साथ ले जा सकें। इसलिए ज़िंदा रहना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे अपना पैसा दो और मैं तुम्हारी जान बख्श दूँगा। दर्द को दबाते हुए सनफीवो का निचला होंठ हिल गया, यह इशारा करते हुए कि वह बोलना चाहता है। सनफीवो के मुँह पर अपना हाथ ढीला करते हुए धनुष ने फिर ठंडेपन से कहा, मदद के लिए पुकारने के बारे में सोचना भी मत। जैसे ही तुम ज़ोर से बोलोगे मेरा चाकू तुम्हारा गला काट देगा। अपना पैसा लो और अपना जीवन खरीदो। मैं जानना चाहता हूँ कि आप अपने जीवन के लिए कितना पैसा देंगे। आप कौन हैं? सुनफीवो ने अपनी कलाई से खून टपकता हुआ महसूस किया और उसने तेज़ी से पूछा, हमारी पहचान से परेशान मत हो। हम भाई गुआंगयांग पहुँचे और हमने जल्दी से पाया कि हम खाने में असमर्थ हैं। धनुष ने एक फीकी मुस्कान बिखेरी और कहा, लेकिन फिर हमने सुना है कि आपका सन परिवार बहुत अमीर है। हम मूल रूप से कुछ फिरौती मांगने के लिए आपकी पत्नी को छीनना चाहते थे। लेकिन चूँकि वह इन दो दिनों से आपके घर में रह रही है, इसलिए हम आपसे केवल कुछ पैसे लेने का जोखिम उठा सकते हैं। अपने शिष्यों के अनुबंधित होने के साथ सुन फीवो गुर्राया, तुम टैन परिवार के लोग नहीं हो। अपनी भौहें ऊपर उठाते हुए और आश्चर्यचकित होने का नाटक करते हुए धनुष ने वापस पूछा, टैन परिवार कौन है वे? अंदर से चौंकते हुए सुन फेवू ने कहा, तुम टैन परिवार के आदमी नहीं हो, लेकिन तुम्हारे पास मेरे सन परिवार की जागीर में घुसने का दम है। क्या आप छोड़ने में सक्षम नहीं होने से डरते हैं? आपको पता ही होगा कि हमारी जागीर में हर जगह गश्त होती है। एक बार जब तुम मिल जाओगे तो तुम बिना कब्रगाह के मर जाओगे। क्या आपकी इस टूटी हुई जागीर में गश्त भी है? एक अजीब भाव के साथ धनुष ने जवाब दिया, जब हम यहाँ चुपके से आए तो हम किसी से कैसे नहीं टकराए। हालाँकि मैंने कुछ लड़कों को देखा। उन्हें अंदर प्रवेश किया गया और फिर छोड़ दिया गया, इसलिए आप तीनों को यहाँ छोड़ दिया गया। धत तेरी की। सन फेवो वास्तव में अंदर से गुस्से में था। उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि ये दो कमीने टैन परिवार के आदमी नहीं थे। वे उसके पैसे के पीछे थे और बेहद भाग्यशाली थे कि जब वे इस जगह पर घुसे तो गश्ती दल से नहीं टकराए। यह वास्तव में अपशकुन था, हालाँकि उन्होंने कई बार इसका सामना किया था।
लेकिन उसने शपथ लेने का साहस किया कि यह दुर्भाग्य ऐसा था जिसे उसने अपने पूरे जीवन में कभी नहीं देखा था। आप कितना चाहते हैं? मैं तुम्हें यह दूंगा, सुन फेवो कुटिल। ठीक है, मैंने सुना है कि आपका सन परिवार बहुत अमीर है और आपकी पत्नी एक बड़ी कंपनी का प्रबंधन करती है। धनुष ने मुस्कराते हुए कहा, तुम्हारे पास ढेर सारा पैसा होना चाहिए, नहीं। आपकी कीमत का नाम। आपकी और आपकी पत्नी की जान की कीमत कितनी है? हालांकि याद रखें, यदि तुम्हें हमें धोखा देने का साहस है और हमें अपनी दौलत देने का साहस नहीं करते तो तुम बहुत बुरी तरह मरोगे। आप सुनिश्चित हो सकते हैं कि हम आपकी पत्नी को शर्मिंदा करेंगे और बाद में उसे मार देंगे। आप सुन फीबू के दिल में मारने का इरादा फूट पड़ा। हालांकि वह इस समय एक चॉपिंग ब्लॉक पर मछली के समान था। हालांकि वह वास्तव में उन्हें मारना चाहता था, लेकिन उसने कार्रवाई करने की हिम्मत नहीं की। मैं तुम्हें पैसे दूंगा। सौ लाख। सौ लाख। आप वास्तव में हमें दस मिलियन देंगे, धनुष ने सुखद आश्चर्य भरे भाव में कहा। आपका जीवन केवल दस मिलियन के लायक है। यह बहुत कम है, गुलैंग ने कहा। गुलैंग, क्या तुमने कहा था कि दस मिलियन बहुत कम है? क्या उनके परिवार के पास अधिक पैसा है? धनुष से पूछा। हाँ, मैंने सुना है कि उनकी बड़ी कंपनी की कीमत एक अरब से अधिक है। गुलैंग ने समन्वय किया। धनुष का चेहरा बदल गया क्योंकि उसने अपना मुंह ढकते हुए सन फेवू की जांघ पर वार किया और बोला, तुम चोंचले हो। आप वास्तव में मुझे बर्खास्त करने के लिए दस मिलियन देना चाहते थे। क्या आपको लगता है कि यह बिग डैडी बेवकूफ है? मुझे और दो। मुझे लगता है कि वह 200 मिलियन निकाल सकता है, गुलैंग ने कहा। बीस करोड़? क्या वह सचमुच इसे निकाल देगा? धनुष ने कहा। चलो बस उसकी क्षमता देखते हैं। अगर वह हमें 200 मिलियन नहीं दे सकता है तो बस उसे मार डालो और चलो उसकी पत्नी को ढूंढते हैं। गुलैंग ने कहा। आप सही कह रहे हैं, शुरुआत करने के लिए महिलाएं बहुत डरपोक होती हैं, धनुष ने सिर हिलाया और कहा, तो अब हम उसे कैसे मार दें? मैंने सुना है कि उनकी पत्नी काफी खूबसूरत हैं, हम कर सकते हैं। ठीक है। जैसे ही धनुष ने अपनी पकड़ ढीली की, सुन फेवू टूट गया और अचानक गुर्राया। धनुष ने सन फीवू की ओर संतोष भरी दृष्टि से देखा। टैंग परिवार को भारी नुकसान हुआ था। उन्होंने अपने परिवार के नुकसान की भरपाई के लिए सूर्य परिवार को मारने के साथ साथ कैश इन करने से भी गुरेज नहीं किया। गुलैंग के साथ अभी अभी की गई बातचीत वास्तव में एक नाटक थी। उन्होंने सन फीवू के स्थान पर आने से पहले सूर्य परिवार के कई उच्च पदस्थ सदस्यों को मार डाला था और उन्हें मारने से पहले उन्होंने ऐसा ही किया था। गुलैंग, उसे अपना बैंक खाता दे दो। यह सुनकर गुलैंग ने तुरंत सन फेवू को अपना बैंक खाता बताया। कुछ मिनट बाद जब गुलैंग ने पैसे प्राप्त करने की पुष्टि कर ली तो उसने उदासीनता से कहा, तुमने अपनी जान बचाई, लेकिन अपनी पत्नी की नहीं। मुझे और 200 मिलियन दो, तभी हम आपको जोड़े को जाने देंगे। तुम? सन फेवो गुस्से में था। अपना खंजर उठाते हुए गुलैंग ने हल्के से उत्तर दिया, तय कर लो। आप अपनी पत्नी के जीवन के लिए भुगतान नहीं करना चाहते हैं तो तुम बाहर खटखटाओगे, जबकि तुम्हारी पत्नी का अंत एक दयनीय भाग्य के साथ होगा। मेरे पास इतना पैसा नहीं है।
मेरे खाते में अब केवल 100 मिलियन होने चाहिए। यह मेरी और मेरी पत्नी की बचत का कुल योग है, जबकि बाकी परिवार के व्यवसाय में है। सुन फेवू ने कड़वाहट से कहा, अपने खाते की शेष राशि की जांच करें और वहां सब मेरे पास स्थानांतरित करें, गुलैंग ने उदासीनता से कहा। ठीक है। हालांकि एक पल के लिए झिझकते हुए सन फेवू ने जल्दी से अपने खाते की शेष राशि की जांच की और फिर गुलैंग को नंबर बताया। गुलैंग ने इसे देखा और उदासीनता से कहा, एक सौ मिलियन से अधिक है। यह सब मेरे पास ट्रांसफर कर दो। सुन फेवू चुप रहा। सारे पैसे ट्रांसफर करने के बाद उसने फिर कहा, क्या आप हमें अभी जाने दे सकते हैं? साथ ही पैसा सब तुम्हारा है, अगर तुम मेरी शर्त मानोगे तो मैं किसी को नहीं बताऊंगा। क्या शर्त? धनुष से पूछा। मुझे जुड़े। मैं आपको अमीर और समृद्ध बनाने की गारंटी देता हूं, अपने शेष जीवन के लिए चिंता मुक्त जीवन जीने के लिए। सन फेवू ने गंभीरता से कहा। सुन फीवू पर अपनी पकड़ ढीली करते हुए धनुष उसके सामने आया और मुस्कुराते हुए बोला, तुम्हारी हालत बहुत लुभावनी है। अगर मेरा उपनाम तांग नहीं होता तो मैं इसे बिना सोचे समझे ले लेता। कश। गुलैंग के हाथ में चाकू सुन फेवू के दिल में घुस गया। हरामी, तुम लोग वास्तव में टैन परिवार के लोग हो। लेकिन आपने स्पष्ट रूप से कहा था कि अगर मैं पैसे दूं। सुन फेवू का शिष्य सिकुड़ गया क्योंकि उसने गुस्से में कहा। धनुष ने मुस्कुराते हुए उसे टोका और कहा, मैंने कहा था कि अगर तुम मुझे पैसे दोगे तो मैं तुम्हें नहीं मारूंगा। गुलैंग ने अंत में सुन फेवू की गर्दन को छेदने से पहले छुरा घोंपना जारी रखा। उसने फिर धनुष की ओर देखा और मुस्कुराते हुए कहा, हमने आज काफी फसल ली है, बॉस। वास्तव में जितना मैंने सोचा था उससे कहीं अधिक, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा, ऐसा लगता है कि छापेमारी और लूटमार वास्तव में लोगों को अमीर बनाती है। वह कहावत फिर क्या थी? जैसे घोड़े रात की घास के बिना मोटे नहीं होंगे, वैसे ही आदमी बेईमानी के पैसे के बिना अमीर नहीं बनेंगे। बहरहाल अभी के लिए पैसे रख लीजिए और फिर बाद में स्विस बैंक खाते में ट्रांसफर कर दीजिए। ठीक है, गुलैंग ने सिर हिलाया। आधे घंटे बाद जैसे ही धनुष और गुलैंग ने 21वें सन परिवार के सदस्य को मार डाला, दूर स्थित गार्डन हाउस से एक भयंकर दहाड़ निकली। हत्या। दुश्मन। गार्डन हाउस के अंदर धनुष और गुलैंग ने एक दूसरे को देखा और एक दूसरे को सिर हिलाया। अपने ही खून से लथपथ आदमी को देखे बिना वे जल्दी से बाहर की ओर भागे। धनुष की आध्यात्मिक समझ की निगरानी में वह दो से तीन सौ मीटर के दायरे में कुछ भी स्पष्ट रूप से देख सकता था। उन दस्तों को देखने के बाद उनका रंग थोड़ा बदल गया, जो पहले उनकी धारणा के दायरे से बाहर थे। सूर्य परिवार के गश्ती दल की प्रतिक्रिया की गति और गतिशीलता बहुत अच्छी है। हम सामने दस आदमियों के एक गश्ती दल का सामना करेंगे। उनके साथ लड़ाई झगड़े में न पड़े। हम जितने लोगों को मार सकते हैं, मार सकते हैं, लेकिन अब हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण बात बच निकलना है। झाड़ी में छिपकर धनुष ने फुसफुसाया। ठीक है।
गुलैंग की आँखों में जानलेवा इरादे चमक उठे। ऐसी स्थिति कुछ ऐसी थी जिससे वह कई बार गुजरा था। वह इससे डरता नहीं था, बल्कि कुछ उत्साहित था क्योंकि वह खतरे का सामना कर सकता था और धनुष का पीछा कर सकता था। वह एक मछली के समान था जो एक नदी की धारा में संघर्ष करती थी, एक कार्प बनना चाहती थी जो ड्रैगन गेट के माध्यम से छलांग लगाती है और एक ड्रैगन में बदलने का मौका प्राप्त करती है जो समुद्र में बिना रुके चल सकता है। जाना। धनुष के धीमे से चिल्लाने पर दोनों साथ साथ आगे बढ़े। बीस सेकंड बाद वे दस आदमियों के गश्ती दल में आए। बिना किसी हिचकिचाहट के धनुष और गुलैंग ने एक भयंकर हमला किया। एक अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने, जिसने अपनी पिस्तौल निकाली थी, उसे गोली चलाने का मौका भी नहीं मिला, क्योंकि उसका गला कट गया था और उसका दिल धड़क गया था। इस महत्वपूर्ण समय में गुलैंग ने अपने कौशल से दो अन्य लोगों को मारा और मार डाला। ध्यान से। अचानक गुलैंग का रंग काफी बदल गया क्योंकि उसने अपने शरीर को एक पल में धनुष की ओर फेंका। जब तक उसने धनुष को मारा, तब तक एक गोली उसके दाहिने हाथ में लग गई, जिसके ठीक बाद खून बह रहा था। एक स्नाइपर। धनुष के चेहरे के भाव काफी बदल गए। उनके आध्यात्मिक अर्थ के दायरे में उन दो गश्ती दलों के अलावा जो बहुत तेज गति से उन पर धावा बोल रहे थे, वहां कोई स्नाइपर मौजूद नहीं था, जिसका मतलब था कि उन पर निशाना साधने वाला स्नाइपर काफी आगे की जगह पर था। चल दर। अपने चाकू को लहराते हुए और गश्ती दस्ते के एक सदस्य की हत्या करते हुए धनुष ने गुलैंग की दूसरी भुजा पकड़ ली और मनोर के आंगन की दीवार की ओर बिजली की तेजी से प्रहार किया। तैयार रहो। जैसे ही आंगन की दीवार की दूरी लगभग दस मीटर थी, धनुष गुर्राया। वह तेजी से आगे बढ़ा, बिजली की तरह उसकी आकृति और आंगन की दीवार के करीब पहुंच गया। इससे लगभग चार से पांच मीटर की दूरी पर उसने विद्युतीकृत केबल पर कूदने के लिए अपने पैरों और हाथों का उपयोग करते हुए जबरदस्ती गुलैंग को उछाला और सफलतापूर्वक बाहर निकल गया। कश। जैसे ही धनुष का पैर टूटा, एक गोली वहीं लगी जहां उसका पैर पड़ा था। बॉस, बाहर देखो। अपनी गति को धीमा करते हुए गुलैंग आसानी से धनुष से आगे निकल गया। धनुष नहीं बोला। उसने अपना कंधा पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया और एक बार फिर तेजी से आगे बढ़ा। अपनी गति को सीमा तक बढ़ाया, वह भूत की तरह भाग गया। सन फैमिली मैनर में एक गार्डन हाउस के अंदर सुफेंग ने अपनी स्नाइपर राइफल की दूरबीन से देखा। उसने दो बार गोली चलाई, जिसमें से एक दुश्मन की बाह में लगी और फिर भी दूसरी बार असफल रहा। लेकिन इस समय कोई नहीं जानता था कि वह कितना डरा हुआ और डरा हुआ था, क्योंकि उसे जितने भी शक्तिशाली शत्रु मिले थे, उनमें से किसी की भी इतनी तीव्र गति नहीं थी। वह गति पहले ही उस सीमा को पार कर चुकी थी जिसमें एक मनुष्य फूट सकता था। यहां तक कि अगर वह उनसे बहुत दूर था और स्नाइपर राइफल के दृष्टि दूरबीन से सहायता प्राप्त कर रहा था, तो वह केवल आदमी के प्रक्षेपवक्र को पकड़ सकता था। क्या वह अब भी इंसान है? कड़वा और कसैला सनफेंग केवल उन्हें दूर से गायब होते हुए देख सकता था। उसने अपनी स्नाइपर राइफल दूर रख दी और तेजी से नीचे की ओर भागा। सन फैमिली मैनर से चार या पांच किलोमीटर दूर सड़क के किनारे ली जियाओजी ड्राइवर की सीट पर बैठे थे, धूम्रपान कर रहे थे और आसपास का निरीक्षण कर रहे थे। अचानक उसकी अभिव्यक्ति थोड़ी बदल गई। धनुष को दस मीटर दूर से दौड़ते हुए देखकर उसका रंग बदल गया। तेज। ली जियाओजी का दिल कांप उठा।
अपनी पैनी निगाहों से वह धनुष को गुलैन को साथ लाते हुए देख सकता था, जिसके कपड़े पहले से ही लाल रंग से रंगे हुए थे। बम! दरवाज़ा खोला गया और जल्दी से बंद कर दिया गया। जाना धनुष भारी और गहरे स्वर में चिल्लाया। ली जियाओजी ने कार स्टार्ट की और जल्दी से बाहर निकल गए। दस किलोमीटर से अधिक दूर जाने के बाद उसने फिर पूछा, बॉस, क्या गुलैन ठीक है? इस समय धनुष ने गुलैन के घाव पर लगे कपड़े को फाड़ दिया था और रक्तस्राव को रोकने के लिए उसके प्रतिबिंब को सील कर दिया था। जैसे ही उसने ली जियाओजी के सवाल को सुना, उसने अपना सिर हिलाया और कहा, यह घातक नहीं है, लेकिन हमें जितनी जल्दी हो सके होंगपो ज़िले में वापस जाना होगा। मुझे उसकी बाह पर लगी गोली को हटाना है। समझ गया, ली जियाओजी ने जल्दी से उत्तर दिया। बॉस, इस तरह की चोट कुछ भी नहीं है, मुस्कुराते हुए गुलैंग ने मुस्कुराते हुए कहा, हम सीधे होंगपो ज़िले में वापस नहीं जा सकते, हमें कार को बीच में ही छोड़ देना चाहिए। अन्यथा, सन फैमिली इसे उस सड़क के सर्विलांस वीडियो पर पकड़ने में सक्षम होगी, जिसे हमने अभी अभी पास किया है। जहाँ भी यह दिखाई देगा, उन्हें होंगपो ज़िले में भी कारखाना मिल जाएगा। एक पल के लिए सोचते हुए, धनुष ने तुरंत अपना मोबाइल निकाला और टैंग वेई का सेल नंबर डायल किया। जैसे ही टैंग वेई की धुंधली आवाज़ निकली, धनुष ने गहरी आवाज़ में कहा, अभी तक सो मत। आओ हमें उठाओ। मैं अभी आपको पता नहीं बताऊँगा, लेकिन हम संपर्क में रहेंगे। अरे, तुम्हारा क्या मतलब है? तुम नहीं। टैंग वेई संभल गई और उत्सुकता से पूछा। ठीक है, हम आज रात ऊब गए थे, इसलिए हम सन फैमिली से मिलने गए और कुछ हत्याएँ की। गुलैन घायल हो गया है और हमें उसका इलाज करने के लिए जल्दी वापस जाना होगा। बस जल्दी करो और किसी को तुम्हारा पता लगाने मत दो। धनुष ने कहा। ठीक है। हालाँकि टैंग वेई यह जानकर हैरान था कि धनुष और गुलैन देर रात सूर्य परिवार की हत्या करने के लिए चले गए। वह यह भी जानता था कि स्थिति को समझने का यह सही समय नहीं था। जवाब देने के बाद उसने कपड़े पहने और बाहर निकल गया। तांग वेई आधे घंटे बाद पहुँचे। तीनों ने पिछली कार को छोड़ दिया और ली जियाओजी ने इसके ईंधन टैंक को गोली मार दी क्योंकि कार में विस्फोट हो गया और जल गया। जिसके बाद चारों बेहद तेज गति से निकल गए। हालाँकि लाइसेंस प्लेट नकली हैं, फिर भी हम उन्हें छोड़ नहीं सकते। कार में लाइसेंस स्थानों को नीचे रखना और फिर नीचे बैठना, ली जियाओजी ने फिर अपनी आँखें गंदी दिखने वाली तांग वेई की ओर घुमाई। वर्तमान में टैंग वेई वास्तव में गुस्से में थी। वह उनकी निर्भीकता के कारण क्रोधित था, यहाँ तक कि इस समय हत्याओं को अंजाम देने के लिए सूर्य परिवार तक जाने का साहस भी कर रहा था। उन्होंने सूर्य परिवार के सशस्त्र रक्षा बल के बारे में सुना था। रक्षा बहुत तंग और दुर्जेय थी। फिर भी वे तीनों जीवित वापस आ गए, जिससे उसे कुछ अविश्वास हो रहा था। धनुष अगर बड़े दादाजी को इस मामले के बारे में पता चलेगा तो वह बहुत क्रोधित होंगे, जिसके बारे में मैं निश्चित हो सकता हूँ। आप बहुत बोल्ड थे। यह कोई समस्या नहीं होगी यदि यह कहीं और है, लेकिन आपने सूर्य परिवार तक चलने का साहस किया। क्या आप जीने से थक गए हैं या कुछ और? अंत में टैंग वेई अभी भी इसे रोक नहीं सका। रियरव्यू मिरर से धनुष को देखते ही वह गुस्से से गुर्राया। धनुष के मुँह के कोने पर हल्की सी मुस्कान आ गई और उसने कहा, भाई वेई, मुझे पता है कि तुम चिंतित थे, लेकिन क्या हम अभी बच नहीं गए हैं?
इसके अलावा आज रात का कारोबार काफी शानदार रहा। बॉस, आप केवल एक घंटे से थोड़ा अधिक समय के लिए अंदर थे, आप कितने लोगों को मार सकते थे? ली जियाओजी ने मजबूर मुस्कान के साथ कहा। आप एक घंटे से अधिक समय तक अंदर घुसे रहे और तुम भागने में सफल भी हो गए। तांग वेई ने टेढ़ी भौहों के साथ कहा। अगर हम उस समय की गिनती नहीं करते हैं जब हमने उन कुछ गश्ती दलों को मार डाला, तो हमने सूर्य परिवार के कुल 21 सदस्यों को मार डाला। ये सभी हिट लिस्ट के सदस्य थे और सन परिवार की रीढ़ भी थे। अफसोस कि हमें सन परिवार का मुखिया नहीं मिला, हालांकि नहीं तो आज रात का हमला पूरी तरह सफल होता। क्या? तांग वेई ने अपने रंग को बहुत बदल दिया, यहां तक कि ली जियाओजी ने भी एक अविश्वसनीय अभिव्यक्ति पहनी थी। इक्कीस सूर्य परिवार में अधिकार रखने वाले रीढ़ की हड्डी वाले कबीले शायद एक दर्जन लोगों के बराबर थे। शीर्ष स्तर के अधिकारियों के साथ जोड़ा गया संख्या शायद तीस से कम थी। इससे पहले वे उनमें से कुछ को पहले ही मार चुके थे, फिर भी आज रात धनुष और गुलैन ने उनमें से 21 को सिर्फ एक घंटे के अंदर मार डाला था, ऐसा कहा जा रहा है। क्या यह सूर्य परिवार के लगभग सभी सदस्यों के मारे जाने जैसा नहीं था? अपनी लार निगलते हुए टैंग वेई ने पूछा, भाई तुम तुमने झूठ नहीं बोला है ना? आपने नाम सूची में सूर्य परिवार के 21 सदस्यों को वास्तव में मार डाला है। बेशक यह सच है। मैंने वह सूची स्वयं बनाई है। तो यह दिया गया है कि मैं उन लोगों को जानता हूं जिन्हें मैंने आज रात मार डाला। धनुष ने सिर हिलाया और कहा, इसके अलावा मुझे एक दिलचस्प बात भी मिली। आज रात के बाद सूर्य परिवार शायद हमारा दुश्मन नहीं रहेगा। आपका क्या मतलब है? टैंग वेई ने हैरान होकर पूछा। बस इंतजार करें, आपको जल्द ही पता चल जाएगा। धनुष ने एक रहस्यमयी मुस्कान बिखेरी। इस समय सन परिवार मनोर पूरी तरह से गड़बड़ हो गया था। जो बूढ़े, कमजोर, बीमार या विकलांग थे, वे एक एक करके बगीचे के घरों से बाहर निकल आए, जोर जोर से चिल्ला रहे थे। बगीचे के घरों के बीच लगातार गश्ती दस्ते चलते हैं, क्योंकि लोग लाशों को बाहर लाने पर रोते और चिल्लाते थे। गश्ती दस्ते के दो सदस्यों का नेतृत्व करते हुए ली यी पीला दिख रहा था जब उसने शवों को सूर्य परिवार के केंद्रीय वर्ग में ले जाने का आदेश दिया। वह इस समय खुद को सौभाग्यशाली महसूस कर रहा था, क्योंकि उसने पाया कि दुश्मन उसके घर के सबसे पास की दीवार से घुस आया था। फिर भी दुश्मन उससे छुटकारा नहीं पाया और केवल उसके पास रहने वाले सूर्य परिवार के लोगों को मार डाला। बजाय गुआन सिटी रिवरबे मनोर सनफेले और याओ जिनहुआ अगली कार्य योजना तैयार कर रहे थे, वर्तमान में उपलब्ध दोनों पक्षों के सशस्त्र बलों को साझा कर रहे थे। हालांकि आज रात के भारी नुकसान ने सन फैमिली को भारी झटका दिया था, सन फैली को भरोसा था कि वे टैंग परिवार को पूरी तरह से हराने में सक्षम होंगे। जिसके बाद याओ परिवार की सहायता से उनका परिवार इस प्रकार भविष्य में गुआंगयांग प्रांत का सबसे बड़ा परिवार बन जाएगा। अंगूठी अंगूठी अंगूठी। मोबाइल की रिंगटोन ने दोनों आदमियों की बातचीत में खलल डाला। भौहें चढ़ाते हुए सुफीली ने देखा कि यह उनकी पत्नी का फोन था। उसकी आंखों में तुरंत क्रोध के निशान चमक उठे। उत्तर बटन दबाने के बाद उन्होंने भारी दृढ़ स्वर में कहा, मुझे अभी कुछ महत्वपूर्ण काम निपटाने हैं और मैं देर से घर जाऊंगा। अगर कोई महत्वपूर्ण बात न हो तो मुझे परेशान न करें। पति, कुछ हुआ? मोबाइल से महिला के रोने की आवाज निकली। क्या हुआ? जैसे ही वह अचानक खड़ा हुआ, सन फीली की अभिव्यक्ति बदल गई।
हमारा सूर्य परिवार समाप्त हो गया है। महिला फूट फूट कर रोने लगी। अरे, इस बूढ़े पिता को अभी मरना बाकी है। कोई रास्ता नहीं है कि सूर्य परिवार समाप्त हो जाएगा। मुझे जल्दी बताओ क्या हुआ। बिल्कुल। सुन फीली गुस्से से गरजा। पति दुश्मनों ने हमारे सन फैमिली मैनर में घुसकर हमारे परिवार के कई सदस्यों को मार डाला। महिला फूट फूट कर रोई, खीवू, सन वेई, कियांजिन और हमारे सूर्य परिवार के लगभग सभी प्रत्यक्ष संतानों की मृत्यु हो गई। हमारे सन फैमिली में महत्वपूर्ण पदों पर रहे सभी सदस्य भी मारे गए हैं। गश्ती दल के सदस्यों को छोड़कर 21 लोग मारे गए। क्या? सनफीली की पुतलियाँ फैल गईं क्योंकि वह उग्र रूप से दहाड़ रहा था। उसे अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था। उनके प्रतिष्ठित सन फैमिली मैनर में बेहद दुर्जेय सशस्त्र बल इसकी रक्षा कर रहे थे। दुश्मन संभवतः इस पर हमला कैसे कर सकते थे? और तो और, सूर्य परिवार के उच्च स्तरीय कुल के लोगों को भी उनके द्वारा मारा गया। कुतिया, क्या तुम मेरे साथ मज़ाक कर रहे हो? यह बिल्कुल भी हास्यास्पद नहीं है। महिला और भी रोई, मैं मज़ाक नहीं कर रही हूँ। यह सच है। वे सब मर गए और हमारा सूर्य परिवार समाप्त हो गया। जैसे ही उसका मोबाइल फोन फर्श पर गिरा, सन फीली का शरीर कांपने लगा। फैमिली हेड सन, क्या हुआ है? याओ सिन्हुआ ने भारी स्वर में पूछा। संबंधित याओ सिन्हुआ को देखने के लिए अपना सिर उठाते हुए सुनफेली ने अपनी आत्मा खो दी थी और वह सोफे पर गिर पड़ा, बुदबुदाया, हर कोई मर गया। मेरे सन परिवार के सभी मुख्य सदस्य मर चुके हैं। याओ सिन्हुआ का चेहरा बदल गया। उसने सनफीली को पकड़ लिया और गुस्से से चिल्लाया, आप किस बेतुकी बकवास की बात कर रहे हैं? आपके परिवार के सभी मुख्य सदस्यों को मारने में कौन सक्षम हो सकता है? मुझे नहीं पता। यह मेरी पत्नी थी जिसने मुझे फोन किया था। सनफीली ने अपना सिर हिलाया और कहा, मृत गश्ती दल के जवानों को छोड़कर मेरे परिवार के केवल मुख्य सदस्य जिनकी मृत्यु हुई, उनकी कुल संख्या 21 थी। सुनफेली को रिहा करते हुए याओ सिन्हुआ के चेहरे पर एक भयानक अभिव्यक्ति दिखाई दी, क्योंकि उसने गुस्से में अपनी ही लार पी ली। सन परिवार गुआंगयांग में एक स्थानीय अत्याचारी था और पूरे परिवार में वास्तविक शक्ति को नियंत्रित करने वाले उच्चस्तरीय मुख्य सदस्य लगभग तीस लोग थे। उनमें से कुछ पहले मर गए थे और अब 21 और मर गए हैं। कि सूर्य परिवार के पास अब भी कितने शीर्ष स्तर के सदस्य जीवित हैं? याओ शिन्हुआ ने एक गहरी सांस ली और अपने दिल में भयानक भावना को दबा दिया। वह फिर जोर से चिल्लाया, चलो तुरंत सन फैमिली मैनर चलते हैं। फुकांग प्रांत हुआंग परिवार में हुआंग जिनफू सो गया था, लेकिन अपने मोबाइल रिंगटोन से जाग गया। जैसे ही उसने कॉल समाप्त की, उसके चौकोर चेहरे पर एक हैरान करने वाला भाव चित्रित हो गया। हाँ, उसे अभी अभी मिली जानकारी ने उसे अंदर तक झकझोर कर रख दिया। गरिमामयी गुआंगयांग के सन परिवार ने अपने मुख्य सदस्यों को रातों रात मार डाला था। अभी दुश्मनों की संख्या की स्पष्ट रूप से जांच की जानी बाकी थी, लेकिन कहा गया कि संख्या बहुत कम थी, केवल दो लोग देखे गए। अनंत पर्व हॉल। हाँ हाँ, दुश्मन के रूप में चिरस्थायी दावत हॉल के साथ सूर्य परिवार के लिए शायद किया गया है।
और याओ परिवार टीएसके टीएसके। यदि चिरस्थायी दावत हॉल को अपने सभी लोगों को जुटाना था तो उन्हें भी बिना किसी समस्या के रातों रात उनका सफाया करने में सक्षम होना चाहिए, है ना? एक गहरी सांस लेते हुए हुआंग जिनफू ने तुरंत एक सेल नंबर डायल किया। पुराने दोस्त आपके पास बेहतर गति थी। बाई यांग कल सुबह तक बाई परिवार में वापस आने में सक्षम थी। मुझे पता है। लेकिन मैं सिर्फ़ आपको भी खबर मिली। हाँ अब आपको महसूस करना चाहिए कि अनंत पर्व हॉल में कितनी भयानक शक्ति है। हाँ हुआंग जिनफू ने मुस्कराते हुए कहा, सूर्य परिवार की तो बात ही छोड़ दीजिए, भले ही वह मेरा हुआंग परिवार ही क्यों न हो। मुझे डर है कि हम भी रातों रात खत्म हो जाएँगे। भाई जिनफू, मुझे यह बताने की परवाह है कि इस चिरस्थायी दावत हॉल में किस प्रकार की शक्ति और प्रभाव है। एक अधेड़ उम्र के आदमी की आवाज़ फ़ोन से प्रसारित होती थी। मुझे नहीं पता। मैं वास्तव में कुछ नहीं जानता। हुआंग जिनफू ने मुस्कराते हुए कहा, वे बहुत रहस्यमय और बहुत भयानक हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उनके लोग बहुत लो प्रोफ़ाइल हैं। मैं समझता हूँ। आप निश्चिंत हो सकते हैं कि मैं कभी भी किसी को इस चिरस्थायी दावत हॉल की जाँच करने के लिए नहीं भेजूँगा। इसके अलावा मैं हमेशा के लिए दावत हॉल के लोगों के साथ संबंध बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। ओह, अगर आप उस व्यक्ति से दोबारा मिलते हैं। मुझे आपको उससे यह पूछने के लिए परेशान करना होगा कि क्या एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल गुआंगयांग प्रांत में एक शाखा खोलने के लिए तैयार है। मेरा चू परिवार निश्चित रूप से उनकी मदद करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। ठीक है। कॉल समाप्त हो गया। हुआंग जिनफू का चेहरा कुछ जटिल लग रहा था। कपड़े पहने और खिड़की की ओर चलते हुए उसने फिर बाहर के दृश्यों को देखा, जो एक गहन सन्नाटे से ढका हुआ था। अंदर उसने चुपके से आहें भरी, कौन सोच सकता था कि इस शांत रात में सूर्य परिवार पर ऐसा अभूतपूर्व प्रहार होगा। और अधिक ताकि चू परिवार मदद के लिए कहे जाने पर तुरंत मदद करे। अगर चू परिवार एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल के साथ अच्छे संबंध बनाने में सक्षम था तो इसका मतलब होगा कि हुआंग परिवार चुस के साथ भी एक गुप्त गठबंधन समझौते पर पहुँच जाएगा। बीजिंग। शोर ने तांग गोशेंग को उसकी नींद से जगा दिया। फ़ोन कॉल सुनने के बाद वे तीन बार बेतहाशा हंसे और तुरंत धनुष को फ़ोन किया। तांग गोशेंग की तुलना में याओ परिवार के मुखिया याओ किंगजुन एक मनोदैहिक चुप्पी से प्रभावित थे। वह काफ़ी समय के लिए मौन में गिर गया। उन्होंने याओ सिन्हुआ का नंबर भी डायल किया और केवल कुछ शब्द कहे, आक्रामक से रक्षात्मक में परिवर्तन। अगली सुबह दो ऑडी गाड़ियाँ गुआंगयांग प्रांत के साउथ रिवर जेल में चली गईं। कई मध्यम आयु वर्ग के पुरुष तब अंदर चले गए क्योंकि वे कुछ ही मिनटों के बाद जल्दी में निकल गए। जेल के एक हिरासत कक्ष के अंदर बाई यांग दीवारों को देख रही थी, सिगरेट पी रही थी और मायूस दिख रही थी। सिगरेट उसे जेल वार्डन ने दी थी। उस आदमी ने एक बार उसका उपकार किया था। वह जानता था कि वह समाप्त हो गया था। शायद उनका बाई परिवार भी खत्म होने की प्रबल संभावना थी। उसे कुछ नाराज़गी महसूस हुई। अपने ही पिता के गलत पक्ष को चुनने से नाराज़ होना और अतीत में तांग परिवार के पक्ष में खड़े होने का विरोध करना। वह अपने आप को इस बारे में बहुत स्पष्ट समझ सकता था कि आजकल टैंग परिवार किस तरह की स्थिति में है।
उनकी अभी भी उच्च प्रतिष्ठा हो सकती है और उन्हें बीजिंग में शीर्ष परिवारों में से एक माना जा सकता है, लेकिन वे अब अपने पिछले स्वयं के बराबर नहीं थे। गुआंगया में वर्तमान तांग परिवार की शक्ति और प्रभाव के साथ खुद का बचाव करना असंभव है है ना? लगता है सुरक्षित और स्वस्थ रहना मुश्किल होगा। बाई यांग ने आह भरी। चरमराहट। बम। बाहर लोहे के दरवाजे की आवाज़ आई। वार्डन जियांग यांगवेन कई पुलिस अधिकारियों को बाई यांग के जेल कक्ष में ले आए। वार्डन जियांग, क्या आप सब ज़ोर से पूछते ही बाई यांग का दिल डूब गया। जियांग यानवेन के चेहरे पर एक मोटी मुस्कान तैर गई और उसने कहा, भाई यांग, मुझे अभी अभी आपको रिहा करने का आदेश मिला है। इसके अलावा आदेश प्रांत के नंबर एक और नंबर दो द्वारा एक साथ जारी किया गया था। ओह, नंबर एक ने भी कहा कि इस दोपहर घर जाने के लिए अपने समय का सर्वोत्तम उपयोग करें। वह आपको कुईवेई हाउस में एक साथ लंच करने के लिए आमंत्रित करते हैं। क्या कहा आपने हैरान? बाई यांग ने संदेहपूर्वक ज़ोर से पूछा। जियांग यांगवेन ने खुद को दोहराया और फिर हंसे, भाई यांग, सब ठीक है। हर चीज़ की स्पष्ट रूप से जाँच की गई है और आपको फंसाने वाले व्यक्ति को गिरफ़्तार कर लिया गया है। वह सन परिवार का एक सदस्य है जिसने वह गुमनाम पत्र लिखा और अफवाहें फैलाईं। फिर भी उस आदमी को जल्द ही यहाँ हिरासत में भेज दिया जाएगा। लार टपकाते हुए बाई यांग की नज़र कई पुलिस अधिकारियों पर पड़ी। यह देखकर जियांग यांगवेन तुरंत बाई यांग के विचारों को समझ गई। वह पुलिस अधिकारियों की ओर मुड़ा और हाथ हिलाकर उन्हें जाने का इशारा किया। जब कमरे के अंदर उनमें से केवल दो ही बचे थे तो उसने कहा, भाई यांग, क्या आप कुछ जानना चाहते हैं? वार्डन जियांग, इन सब का कारण क्या था? बाई यांग से पूछा। जियांग यांगवेन बाहर के दरवाजे से देखने के लिए पीछे हट गई। जब उसे वहाँ कोई नहीं मिला तो वह बाई यांग के सामने आया और फुसफुसाया, भाई यांग, गुआंगयांग में कुछ बड़ा हुआ था। मूल रूप से यह केवल टैंग परिवार का स्टारलाइट ग्रुप मुख्यालय था जो जल गया था, है ना? लेकिन कल रात कुछ लोगों ने याओ और सन परिवारों से संबंधित कंपनी के मुख्यालय को जला दिया। इसके अलावा इन दोनों दलों के 200 से 300 लोगों की मौत हो गई। मैंने सुना है कि उनकी हत्या कर दी गई है। फिर भी यह सबसे चौंकाने वाली खबर नहीं है। सबसे चौंकाने वाली खबर यह है कि सन फैमिली का विनाशकारी अंत हुआ। बीती देर रात कुछ लोग सन फैमिली मैनर में घुस गए और परिवार के ज्यादातर उच्च पदस्थ सदस्य मारे गए। अभी तक सन परिवार के प्रमुख सन फेली के अलावा उनके शेष प्रमुख सदस्य अन्य प्रांतों में हैं। बाई यांग के चेहरे पर खुशी का भाव उभर आया। अचानक उन्हें एक गहरी समझ थी कि किसी न किसी के लिए हमेशा एक रास्ता होता है, क्योंकि हर बादल में भी एक उम्मीद की किरण होती है। सूर्य परिवार का दयनीय भाग्य, याओ परिवार के नुकसान, उनके दिमाग में आने वाली पहली चीज टैंग परिवार थी। उन्हें यकीन था कि जो पार्टी इतना बड़ा कारण बनाने में सक्षम थी, वह बिल्कुल टैंग परिवार था।